कि आपने बेपांच मुनीट सुबेच्छापी दे विद्यार्तियों ने बच्छी स्टार्ट करिए जी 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 स्टॉप शेरिंग करों जुब चिये शेर करेंज झाल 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 प्रास्ताविक थोडूप तम्हें है कुद्बोदना को सायब आवे स्री गोर्मिन्गुरु युनिवर्सिती डिपार्टमेंट अब कॉमर्स वारा आयोची आवे बुट्वमिन्गुरु युनिवर्सिती डिपार्टमेंट अब कॉमर्स वारा आवोची है अनलाइन प्री प्री कोचिंग क्लास जुडानार आप सोव वाला विध्यार्थ्योनु डॉक्टर अजिस्वनी आपनु आर्दिक स्वागत करूछू आपना माड़े आनन्नी वाच ए छेके SGGU द्वाला प्रचम मखदल समग्र गुजरात मा आए नाउत्तर प्रवक स्वरू थाई लवाचे जैने एक अज्जार काता वजारे विद्यार्थ यूटूब उपर और फेस्बूप उपर नियमे देते निहाली रहा छे जी अमारा सवना माड़े खुब आनन्नी वाच छे समग्र विश्व जाले कोरोनानी मामारी ना कप्राकार मा पसार थेदई होय आवा कप्राकार ना समयमा पाण विद्यार्थ यूणी अंदर रहेली इनाननी भूख अमें आ तबक के विद्वान अध्यापको द्वारा संतोस्वानों प्रायास करी रहा छे विद्ध्याज्यों बोदानी केरियर माठी सज्च बने सज्च बने अने ते दिसामा मैंने तने पूरुसार्थ करचा थाए अने पूर्ता में भली सभू उच्वान निर्मान करे तेज आ फ्री कोचिंग ओनलाइन क्लास बाचार्णों आस्ताई छे आजे आपनी वच्चे श्री सज्च बने अमारा एसी मेंबर डॉक्टर धिरेन सुतर्या आपने सुबेच्च आप्वा माठे उपस्तित छे सफर डॉक्टर तरीके कारकिंदी धरावना डॉक्टर धिरेन भाई कालोल ना वतनी चे बुझरा सरकार द्वारा त्रान वरस माठे आमने इसी मेंबर तरीके सब्सक्राइब करना चे जड़ावत आनन दाई चे के एसी जी धरा गयावर से सरुथे पी एचिनी कोस्त मा एक सोने इच्छो तेर विद्ध्यार जियों ने पीएचिनी माभ्यास नमा दाखल द्वा सब्सक्राइब केसी जी माँ गुझरा सरकार मा त्राइब करना चे जड़ावत द्वार्सिक ब्या लाग ने स्कॉलर्सिप माटे फॉम ब्रेला था हमारी इनिवसिटी ना ओगन चालिज विद्ध्यार थियो दर वर्से ब्याला यहां ब्यावर्स ने चाल लाग रुप्या अंडाजे एक करोड ने साहीट लाग रुप्या जो अमने स्टाइफंड अबाना वाइस चैंसलर प्रफेसर प्रकाप्स्री जिरेन भई अने इस्टीनी टीम ना सुप्यच्याथी स्वरुद्रों प्रियाचेडी कोर्स अन्या ओनलाइन कोर्स आगर वद्धी रहोचे तो मने आनन चे के धिरेन भई आपने पांच मिनीट मां विद्ध्याजोने सुप्य चाल अपसे धिरेन भई सुतर्या इस्टी मेंबा वंदनिया अजे बैसाइब मारा माटे आप एक दिवा डांडी छो कारिय क्रम्मा मंत्रित मैमान्सरी अन्य एस्टी ना मारा विद्ध्यार्थी मित्रों जरे वाव यह तो व्यावसाए थे मेडिकल माट फिल्ड माट फिल्ड माव यह एक वस्तविती जरे वह इंटर्व्यू कमिटर बेठो वह ए तरहे ने अने स्लेट अपना जी विस्तान ना विस्ता विस्ता वाव अटाव स्टी नीट वह तो बहुता पर जे श्तानीक स्थानीक वह पासे नेटनी लिए नहींवत होई सब्सक्राइब कि अभी ने शुक्राइब जवाबदारी आपके शेट परन्तु मैं यह आवी ने शुद आइवा कुछ वक्रावना की इन्यूर्सिटी इंदर यह प्लत्र बद्रानों बनियो च्पां यह नूदारानी आट छे कि में हमेशा मारी भूल जोई अगल भूल जोई जी ने कदाच यह ने इन्दर जैरे जैरे प्र जैरे पनूं वजे बाई साथे वाद चीट चरू मारी मनस्तिती पार्मिंग और नेश्ट लेट नो जे प्रोग्राम चे यह आपने खुपको बंदन जरू चुप अमारी इसी कांसिल वाती क्या मारी जे भावना हाती जे बावना ने तम्हें वाचा आपी अने नेश्ट लेट नुझारे एमने मूख्यू पर इस्टेसन माटे आटके मोड़ी संक्यानी इंदर जरे रिष्टेसन आता हौई रेकर अजे भाई तम्हें आविस्तार माटे आविस्तान विद्याज्यों माटे समाज माटे खरेकर चिंतन करूछ तो समने पोताने हुचे के हुँ पी एचेडी छू आवनारो बालक समाज नुन आनो भाई मारो दिक्रों ये पन नेट पास थाए आज आपनी वच्चे आवंत्रिद्व्यमान श्री नेट अने स्टेट माटे नी प्यास हूचे तो करवानुचे तेना मिसे विध्यार्य आपनने ग्णान आपसे तो आवेल मैमान श्री ने पण उन्नक मस्तक मंदन करूछू तो आपे मारी विध्यार्य ने हीत जोई आपे आपनों समाई फाड़ूचे तो आपसे तो याचे एधियार कर जो मारे विजयार क्यों में जरूर पड़े आपसाहईब ने गमे त्यारे है टार टो अपसाहेब एक्शन बेगानी नहार विजयार क्यों मदद कर जो एभी मिलोर किन्प करूँ जरूर जरूर। आकारियकरम थे मालाहामाटे कारियकरमा नथी आकारियकरम मालाहाटे यग्ने छलकुष कालवर पीर वेकम पनिना बेलवाजा पावद पाव्लमेकरभ पशियामाटे बाड़कोने करन करें अप्रदेस तर्टे ब्रह्मना ने अपने तोड़ी नाक्वान ने अपने पच्छात नती आप भुमी कामा ती बार आवानुचे करें सरकार आपने साथ यह अन्य नरिज्रेबाई अपने सतक चिंता करें आपने जारे आवा महानुबहों आपने चिंता करता होई अने जारे आपने सपोर्ट मरतो होई अने आपने उन्वेशिटी मा जागरूत आपनी पासे प्रद्यापक होई साथ नथी बस आपने महिनाद करवाने शेए अन्य साहभ श्री आजया पदार्या चे यह पर तमने प्रूट रूप छाशे इन्युशिटी बद्दी धृत्रा तमने मद्रूत हवा माटे तैयार चे इसके एक व्धी रातर तमारे माटे तैयार चे बस प्यास करों अमें प्रणाम करें अन्य तमने पर भगवान बढ़ आपे तमने विद्ध्या आपे एवी प्रात्ना करीश ने साथे साथे अजय बाई तमने वारंबार उप्रणाम करूँची अन्य तमने आ यगना आपकरी इसी कांसिल ना अमने लोकोने रूणी बनाए विद्धा चे पुनी स्विकार कुँछू आपको फित्रों खुब-खुब सपड़ता अन्य जलन्त उत्वर्ण सपड़ता साथे आप आगण वथ्यू अन्य आ येकिने नियंदर सौथी वदार रेंक अन्य मार्क आपने ये आप सवने वेच्छा पाठूँचू जय जय गली तुराग वंदे मातारम भारत माता की जी अजैसर आप म्यूट चो अजैसर आप अन्यूट करशो आपने खुब आज सरस डॉक्टर दिरेन बही नू प्रेणा दाई वक्षो व्या अमने सवने खुब माग दसन अने विज्जाते न उस्सा पुरो पड़ो बदर दिरेन बही आपने खुब भुब आवाल तमें सत्या विज्जात्यों न पक्से चिंति चो इंतन करना राचो अन्य आज रिते सहयोग आपो जो आपने सवने आनन चे अबर बदाने समय न आलेगा इदा बिध्यार्थियों सवने डौक्तर पांरंध रस्मिक आंभरवड मोती जी पी шт की न के लिटमें न परिक्षा चार वक्षर पास करिए हे जेयरे अबड़ो परक्षा हाने पास करिए हे लिटमें परिक्षा आमने बिगी आज ची टेक्निकल कोलेज में अम्दावाद मां प्रध्यापन तरीके काम रिए आजे तो पार्ट बही पुना अफरी दिवार आप सो विद्यार जोने प्रुस्थाहित तर्शो पार्ट बिने विनंति करू के एमनू आद्बू लेक्से सरू करे दिवन भी आपनो खुबकु प्रफ। प्रतम तो आप साउने नमस्कार फरी एकवार आपड़े यूट्यूब फेस्बुक पेज तेमज अन्या सोशेल मीडिया ना माध्यमों थी नेट्सलेट ना ओनलाइन कोचिंग क्लास माटे आप सव जोडाया छो तो आप सव ने सव प्रतम तोमारा वंदन नमस्कार थोडिक टेक्निकल शती होना कारणे थोडिक टेक्निकल घुचवण होना कारणे शेशन थोड़ूक लेट चालू थाई शक्यू छे एना वदल अमने शम्य करशो आपड़े सव जानी है छेम के नेट स्वीट ना ओनलाइन कोचिंग क्लास नू फर्स सेशन इनोग्रल सेशन आपड़े आठ मी जून ना रोज चालू कर्यू एना ज कंटिन्यूएशन ना भग रूपे आजे फरी एक वार पेपर वन एडले के जनरल पेपर चे आपड़ू त्रोन थी चार वखत अलग-अलग विश्यव ने लईने पेपर वन उपर आज प्रकार ना सेशन ससे आजनू जे आपड़ू सेशन छे ए टीचिंग एप्टिट्यूड उपर आधारी छे जेम आपड़े सव जानी है चें के टीचिंग एप्टिट्यूड एज टीचर कोई जरूरी कई शकाए एवी एक स्कील छे जे आपड़े सहुए डेवलोप करवी ज रही एटला माटे ज पहलू सेशन आपड़े टीचिंग एप्टिट्यूड थी चालू करी रहा चे जेधी करी ने हावनारा समय मां तमें कईपण वस्तू जोशो कईपण वस्तू तमें आप अबजव करशो कोई पण एनालिसिस करशो तो एक सामने मानस तरीके नहीं करो पण एज टीचर तरीके तमें करशो एटला माटे आएक टीचिंग एप्टिट्यूड नू सेशन आपड़े शरू करी रहा चे थुड़ा का आपड़े आगड़ वदीशू दीरे-दीरे सव प्रतम तो विशाय मां खुल बै वस्तू छे एक छे टीचिंग और बीजू छे एप्टिट्यूड हवे टीचिंग एप्टिट्यूड नी जो आगड़ वात करिये तो आपड़े सव जानिये चे के एक आपड़ा खुब ज गवरवनता कई शकाय एवा प्रेसिडेंट ओ इंडिया डॉक्टर एपीज अब्दूल कलाम हमने टीचिंग ना कंसेप्ट विशे एक खूब साधी बात करिया अपने सव जानिये चे हैं वी ओल नौ धेट की डॉक्टर एपीज अब्दूल कलाम साइन्टिस्ट नी साथे साथे एक खूब उमदा अने एक खूब के एडुकेशनिस्ट शुड बिल्ड दे कैपसिटीज अब दे स्पीरिट अप इंक्वाइरी, क्रियेटिविटी, एंट्रेप्रेनेरल एंड मोरल लीडर्शिप अमंग स्टूदेंस और रोल मॉडल खूब सरस आवात एमने एक स्पीच दरम्यान एक कॉन्वोकेशन नी स् प्राइमरी, वेदर इस सेकंडरी, हाइर सेकंडरी और इस हाइर एडुकेशन तो सौथी पहलं पहला तमारामा किटलाक स्पीरिट अने ए स्पीरिट माते नी कैपसिटी बिल्डिंग खास करी नहों होवी जोई है नबर वन यू शुड हैव इंक्वाइरी, यू शुड यू शुड हैव एंटर्प्रेनियरल और यू शुड हैव मोरल लीडर्शिप जो आ क्वालिटीज तमारामा हशे तोज तमें एक्वालिटीज ने तमारा स्टूडेन सुधी तमारा विद्यार्थ यू सुधी तमें पासौन करी शक्षो एड़ एड़ टाइम विद इस प् प्रोफेसर्स गणावदा अध्यापको ना संपर्क मां आवया एशू स्टार्टिंग फ्रॉम आवर किंडर्गार्डन टू आवर लेटेस्ट डिग्री पन आउट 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 अल ओब दिस टीचर्स आब अध्धाज सिक्षकों मां थी एवा लगबग बैचार टीचर् पर्सनालिटीज अशे के जेना थी आपड़े सव इंप्रेस थाएला चे अने ए तमामनी लाइप मां बहुच एक मोटू कॉंट्रिबूशन करीने जता होई चे ए आपड़ा तमामनी लाइप मां एक बहुच मोटू चेंज लावीने जता होई चे ने केक अलग प्रकानों आपड़ी लाइप मां डेवलोप करता होई चे अने एज टीचर्स आपने आजीवन आ मरियांत जयां सुधी आपड़े जीविये चे त्यां सुधी एज टीचर्स आपड़ा स्मुरूती पट उपर आपड़ी मेमरी पर हम्मेशा एक अमीट चाप छोडी ने जता होई चे तो एना वच्चे नो डिफरेंस सुके मापने बद्धा जब टीचर्स आपड़ा स्मुरूती पर आपड़ी मेमरी पर एटला बदा याद नथी होता तो अल्ली रीजन इस देट टीचर इस हाविंग अवरी पॉजिटिव एटिटिव एटिव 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 तुमारी पेडागोजी अथवा तो तमें जहरपन स्टूडेंस साथे कई पन प्रकार नू डीलिंग करो चो तो एक अलग प्रकार नी जे केवाए के तमारी एक परस्नालिटी होए तमारू एक केरेक्टर होए के जहना अधारे तमें तमारा स्टूडेंस ने अन्य आवनार प्रोसेस चालू करी रहा चो वेधर यू आर लर्नर और वेधर यू आर टीचर यू नो दराट टू पार्टीज ऑल्वेंस हमेशा बे पार्टीज टीचिंग नी प्रोसेस मा इनवाल चे एक तरफ छे लर्नर अने बीजी तरफ चे टीचर ओके अथवा तो एड्यूकेटर अथवा तो एकडेमिशन तो साथी पहला त्रोन प्रस्णों जे मैंशन करे ला चे स्क्रीन उपर के एज टीचर एज टीचर और एज लर्नर कया त्रोन प्रस्णों एवाज है के जहनो जवाब तमारा सेशन मां तमारा लेक्चर मां तमारा पीरियड मां तमारा थकी तमारा विद्यार्थियुने मडवो जोई है, the first question is why, second question is how, and third question is what, now थोड़ुकाने elaborate करिश, थोड़ुकाने विस्तरूत्यूं समझाईश, first जे अपड़ी PPT छे माउँ थोड़ोक वधारे समाई लई रहाचू, the only reason is के आनी clarity खूब जगत्या नी छे, whenever you are dealing with any kind of topic, any kind of concept, कोईपन प्रकानो topic, कोईपन प्रकानो सिधान्त तमें तमारा विद्यार्थियोंने समझाओ जो, irrespective of the subject, कोईपन subject होई, तो सौथी पहलो प्रश्ण ए तमारा मगजमा थाओ जोई है, अने एज प्रश्ण तमारा विद्यार्थियोंना मगजमा पन थाओ जोई है, अने मात्र प्रश्ण ना थाओ जोई है, एनो जवाब पन मलवो जोई है, के why this particular topic, और why this particular concept is to be dealt in this particular lecture, आ concept अथवा तो आ topic आपड़े केम भणी रहाया चे, ए वाई एटले के जे learning outcomes नी वाद छे, के आ concept भणेया पछी आपड़ा विद्यार्थी ने केटलू नौलेज आओ छे, अथवा तो आ पर्टिकुलर सेशन पछी आपड़ा विद्यार्थी ने आपड़ा विद्यार्थी के नौर्मली आपड़ा classrooms मां आपड़ा वर्क खंडों मां हाल पूर्तु चोक एंड टॉक एलेके एक बौड हसे, अने बौड मां continuously बौड वर्क थी बनावातू होई चे, पन आवनारा जमाना मां अने अल्रड़ी अत्यारे प्रोसेस चालू थेगी चे, के देरार सो मैनी अ के लिएट्स देट यू आर यूजिंग इन यूर क्लासरूम, गणी बदी गणा बदा एवा संसा धनो, गणा बदा एवा रिसोर्सेस हवे आ एक्वीस मी सधी मां आपड़ी जूडे छे, आने खास करीने हालना समय मां तो ए संसा धनो थी ज आपड़े आपड़े अपड़ अचान जे छे, के हाउ एट इस टू बी टॉट, देट इस वेरी इंपोर्टन आने मात्र माध्यम नहीं, मात्र संचा धन नो उप्योग नहीं, यू आर हविंग बेस टेकनोलोजी विद यू, तमारी जोडे खूबत सुन्दर टेकनोलोजी अवेलेबल छे, पड़ जो तमा अथवा तो फेस्बूक उपर अने हूं अत्यान हाल मां जे टीचिंग करी रहा चू, ये मात्र स्क्रीन उपर करी रहा चू, एंड राइट नाओ, आई डोंट नो के हाउ मैनी व्यूवर्स आर देर, वाट इस ट्रेंथ आप माई क्लास्रूम, मारा क्लास्रूम मां त्यार क लाइचन, और विजेूलाईजेशन इग वन्यूवर्स आर श्री टीम कांटिंगा थाव मां एको वजीूलाईजेशन एव। त्मारा महाजमा थाू हो ये, के जैना अधारे तमेे वजे अखी ख़ो, के तमारों जे मास से वेले टे नाड़ा खो, आँख ये अन्जूर ये lecture and finally the third question uh needs to be answered is what okay तमारा a particular session मां तमें कयो content deliver कर सो sometimes it happens there are many teachers के जमना sessions मां तमें जो के they have delivered so many things गणिबदी वस्तों मां डिलीवर करी हुआ चे अने at the end of the day you feel like के बद्दूज एक उपर चल्लू तमने एक knowledge मड़ी हुआ चे पन क्या है आपड़े डेप्थ जे आवी जो ही है डेप्थ कदाच क्या एक पकड़ी नथी शक्या एले this is very equally important के what is to be delivered you know अने इटला माटे ज़ आ अमेरिकन जे एजुकेशन सेक्टर छे खास करी ने अमेरिकन एजुकेशनल रिसर्चर से एलोको एक पर्टिकुलर एक स्पैसिफिक बाबत उपर खास भार आपता हुआ चे अने अनु नाम चे ब्लूम के प्लानिंग आपड़ी पास से हो जोई एज टीचर तरीके तो अने मात्र तो जह एक आपड़ो जे टीचर तरीके नो एप्टीटूड छे एप्टीटूड प्रॉपरीते डेवलोप थाई शके What is the need of teaching? This is again very important whenever as a teacher or whenever as a learner, you know, जेरे पन तम्हें teaching process मां involved छो, तो तमने ए खबर होवी जुए कि teaching नी main need छो छे. तो number one, as we all know, giving some knowledge to the students. आपड़ा जे पन विद्धियार थी छे, आपड़ो जे पन मास छे. कोई पन classroom मां, कोई पन बेठेलो, कोई पन उम्मन वेक्ति ए विद्धियार थी छे. अने मात्र classroom मां बेठेलो जे वेक्ति नहीं, पन इन वे आपड़े जोई है, तो आप रह्मान मां जेटला पन सजीव छे, जेटला पन living objects से, they all are students. They all are lifelong students. तो, it is very important need of a teacher to give some very fruitful knowledge to their students, whomsoever is attending session. कदाच यू बनी शके, के as a teacher तरीके जहरे तमें lecture deliver करी रहा चो, at that point of time, you may feel के तमारो जे मास से, ये मास अलग-अलग प्रकारना differences माथी आवे चे. पन तेम चाता, your objective is always to impart some knowledge to your students. ए गमेते एज गूरूप माथी आवता होए, ए गमेते बैग्राउंड माथी आवता होए, ए गमेते कल्चर माथी आवता होए, ए गमेते क्रीड, कास्ट, रिलिजिन, irrespective of any kind of indifferences, as a teacher, your only and only objective is to impart fruitful and important knowledge to your students. passing some information to them, you know, apart from knowledge of the subject, it is equivalently important to impart some very useful information. गणी वार क्लासरूम मा एव थतू होए छे, कारण के अभ्यास क्रम एटलो लांबो होए छे, syllabus is very lengthy, तो गणी वखत एव थतू होए छे, के मात्र ने मात्र syllabus oriented वातों आपड़े करता होई ये चे, अने तमे कदाच, एज लर्नर तरीके, स्टूडेंट तरीके हूँ अनुभवियू पनाशे, के जे टीचर मात्र ने मात्र अभ्यास क्रम पूर्ता, syllabus पूर्ता सेमित रहे छे, एज टीचर इटला effective होता नाथी, तो खास as a teacher तरीके, आपड़े ये आद राखू जोई है, we have to remember that, that apart from the knowledge that you are giving for getting marks, you have to also share some very important information, say for example, I am the teacher of accountancy, accountancy no teacher चूँ, तो as an accountancy teacher, my role is not to calculate practical questions on the board, खाली practical questions on the board पर गणा वीदा हो, that is not enough, but what is going on right now in the field of accounting, okay, right now so many things are going, robotic accounting is going, forensic accounting, there are so many new things, तो जियां सुधी तमें information तमारा student ने convey नहीं करो, त्यां सुधी तमारों session जे छे, त्यां सुधी तमारों जे teaching चे एटलू effective नहीं थाए, I would always say, हुँ अम्मेशा एक वस्तु कहतो हुचू कि धरार four types of teachers, हम्मेशा जीवन माँ चार प्रकार ना teacher होईचे, teacher number one, एक एवा teachers के जे लोको classroom मा आवी ने मात्र कैक बनावी ने जता रहता होईचे, मात्र कैक explain करीने जता रहता होईचे, teacher number two, के जे लोको classroom मा बनावानी साथे साथे कैक demonstrates करेचे, केटलाक संशादनों उप्योग करीने teaching ने थोड़ू वधारे interesting बनावेचे, third type जे teacher नी छे, ए लोको demonstration नी साथे तमने पोताने visualize करावेचे, तो I repeat के first type ना जे teacher छे, ए teacher तमने explanation आपे छे, second type ना जे teacher छे, ए explanation नी साथे साथे तमने demonstration पन आपे छे, third type ना जे teacher छे, explanation, demonstration आनने तमने पोताने visualization पन करावेचे, आने I belong to fourth category, fourth category ना जे teacher चे ये तमने subject भणवा माटे नू motivation आपे चे, ये subject भणवा माटे नो spark आपे चे, subject भणवा माटे नू inspiration आपे चे and I always wanted to be in the fourth category हुँ, हम में शा चौथी category नो teacher भणवा मागू चुँ, because आगणना जे त्रोन टीचर से, ये teachers तो हवे तमने YouTube पर पण मली जशे, आगणना जे त्रोन टीचर से हवे तमने virtual world माँ पण मली जशे, पन जे fourth type ना, जे fourth category ना teacher चे के जे तमने subject भणवा माटे motivate करे चे, जे तमने subject भणवा माटे क्याक ने क्याक एक spark आपे चे, inspiration आपे चे, ए टाइप ना teacher जो तमने बनो, तो तमारी acceptability अने तमारी जे reach चे, तमारा students माटे नी एक खुबज वधी जती हुआई चे, तो नमबर थी, making the students acquire some skill, you know, this is very important thing, even the government is focusing now on skill, you know, आपडी government पन अत्यारे, skill India related किटला अंतरगत किटला प्रोजेक्स अने किटला initiatives अलड़ी लाई रही चे, okay, you know, right now, we are comparing ourself to so many other countries, आपड़े, आपड़ी comparison गणी बिदी अलग-अलग countries साथे करी रहा हाई चे, आने त्यारे एक एवो narrative चाली रहा चे, के चाइना नी जे प्रोड़क्स से ए आपड़े ना खरी दिये, आने आपड़े जे local to local जे concept प्राइम मिनिस्टर साहेब आपे हो, ए तरप आपड़े आगण वधी रहा है चे, पण यह मारो एक question छे, के शू चाइना जेटली comparison मां आपड़े जोड़े हजू पण एटली skilled population छे, are we having those skilled citizens के जे चाइना नी साथे compete करी शके, तो हजू पण क्यां का आपड़े skilled population मां लेक करी रहा छे, just because of this reason के क्यांक ने क्यांक आपड़े education छे, आपड़े academics छे, ए हजू पण industry साथे एटलो समनवाई साधी शक्यू ना थी, तो it is the need of the time and it is the need of latest education system के आपड़े बद्धज as a teacher तरीके, अने as a learner तरीके continuously अलग अलग प्रकार नी जे skills छे आपड़ी डेवलोप करी है, जहें के खालमा हुझे माध्यम थी आपनो session लही रहा हुचू, यह session वेबेक्स नू माध्यम चे अने वेबेक्स साथे यूट्यूब और फेस्बूक उपर लाइव स्ट्रीमिंग था ही रहुचे, तो as a teacher, you know, my duty is not only to teach this teaching aptitude of paper 1 for net and slate, but apart from that, you know, I can also impart some knowledge of this technology, जी के वेबेक्स उपर अथवा तो Zoom उपर अथवा तो पची अन्य किटलाग माध्यम हो चे के ना उपर आपड़े आपड़ू session के भी रितेले ही शक्ये, there are so many things, if you are aware, तो कदा च Google Scholar चे, Google Classroom चे, you know, this all are virtual classroom, क्या वे तमारे क्या है पण face to face, कोई पण तमारा विद्यार थी नो class लेवानी जरूर ना थी, you are having facility of virtual classroom, you are having facility of virtual evaluation system, virtual examination system, तो as a teacher, आप skills जो तमारा माँ हशे, तो तमारा students से तमें इंपर्ट करी शक्सो, नंबर फोर, changing the attitude of learners, तमारा जे learners से, तमारा जे students से, एनो attitude जे जे एनो अभीगम जे छे, एक याक ने क्याक तमें चेंज करी शको एक capacity माँ होवा जो, you know, कोई पण वेक्ति, आ समाज माँ जन में छे, जन में छे पची एवाल थाई छे, अने evolution नी जे प्रक्रिया छे, प्रक्रिया मां बे वेक्तियों नू खुबज एक मोटू contribution होई छे, एक एक वेक्ति ना जे टीचर सौथी पहला जे टीचर छे, एना parents, एना माबाप अने बीजा जे एना गुरू जे एना सिक्षको जे एना अध्यापको छे ए तो आप बनने नो रोल जे छे, टीचर तरीके नो ए सौथी अगत्य नो ए छे, के apart from this school education, apart from this higher education, के जे आपड़े कॉलेज इसमा युनिवरसेटी ना माध्यम थी लईये छे, साथे साथे एक खुब जगत्य नो रोल ए होए छे, के आपड़े क्याक ने क्याक values अने morals पन ए विद्यार्थी माँ डेवलोप करिये, केम आपड़े ओ प्रहत्न ना करी शक्किये, के विद्यार्थी classroom माँ बैसी ने एक्जाम आप तो होए, तो विदाउट supervisor पन ए एक पन म साथे एक हम्मेशा एक चौकस हाडवर्क साथे आगर वदे एनने हम्मेशा एक अलग प्रकार नी curiosity होई कोई topic भणवा माटे नी पन सम्हाव हजू पन ए वस्तु एडुकेशन सिस्टम मां वर्ल लेवल उपर पन लेकिंग चे आने इंडिया मां पन लेकिंग चे तो एना मा थोड़ा दीवस पहला बैत्रों दीवस पहला टैन्थ स्टांडर नू रिजल्ट आविऊ अने टैन्थ स्टांडर ना रिजल्ट मां कोई एक विशाई नू पेपर खुब ज अगरू होवा थी गणावधा विद्यार्थियों क्या तो एमां जे धारे आता ए मार्क करता एम एक लेवल सुधी इंपोर्टन्ट होई चे पन एक लेवल नी उपर तमें जशो त्या त्रोण वस्तों खूबज इंपोर्टन्ट होई चे एक तो दूरिंग दे एजुकेशन तमें तमारों जे पन भणतर मेविऊ एजुकेशन दर्म्यान किटली स्किल अक्वायर करी दू आपन पन स्टेक्खोल्डर्स अधले आपड आसपास अन्य ापड़ी साथे संकड़ायला एतमाम लोगो जे क्याकने क्याकने क्याक्त तम्हारा पोलताना बिहेवियर ठी अफैक्ट होई चे तमारा वրतन तमारी वानी अब द्दानों क्याकने ने क्याक येमनी उपर बहु is to develop an attitude and is to you know caste behavior is to modify behavior of students and the most important thing is आपड़े शव एउ कहता है चे के मानस जे अनुबाव ना अधार शिखे चे ए साउथी lifelong learning होई चे तमने घणा लाबा समय सुथी याद होई चे तमारू teaching ए प्रकान नू हो जोई है के related with the life you know गणी वखत एवा questions थता होई चे गणी वखत एवा प्रस्णों थता होई चे खास करी ने जयरा आपड़े विध्यार्थी है जेमके हुँ स्कूल एजुकेशन नी वाद करू मारा पोता ना तो मने काय मेवा प्रस्णों थता हता के गणीत शू काम भणू विग्नान शू काम भणू वाई टू स्टड़ी मैट्स वाई टू स्टड़ी साइन्स युनों एनो आंसर मने घणा लाबा समय सुथी मारी लाइप मान आम कि कॉर्ड़ी मागर में आपड़ी घणीद जेंा कि अ मत्रीम करते सी एक युद्ध मां शूर्म सेजल अबroा शेंन्स मों करते समयनुकेशन मला ठीक हतो तम्हें solution गणो, if your solution is right, तो तमने marks मल चे, if your solution is wrong, तो तमने wrong माटे पन तमारा जिटला step साचा हो एना marks मले चे, तो आँ अखी एक process से maths माटे नी, पन आ process तमने शू शीखवाडे चे, तो आ process तमने साउती पहला तो ये शीखवाडे चे, कि जो तमारे तमारा मैट्स नों आखो सम करेक्ट करवो हसे, साचो करवो हसे, तो तमारा बद्धत स्टैप साचा हो वा जोई है, it means you have to have accuracy in your work, तमारा कामा चोकसाई हसे, तो जो तम्हें चिल्ला स्टैप सुधी, तो ये शाचा अंसर सुधी पहुंची शक्सो, तो this is skill, this is quality, एक quality डेवलोप थे अने quality छे, consistency अने accuracy, प्लस, बीजी एक स्कील तमारी के, जो कोई सम तमारो नॉर्मली पांच के साथ में रिटमा सॉल थाई जतो होए, तो तमारो प्रहत्न सतत एवो होए, के एनी वधरे प्रैक्टिस करीने, by practicing it more, तमें कदाच ए समय पांच साथ मिनित नी जग्या है, चार के त्रोण मिनित सुधी पन लावी शको, तो that is your time management, ये तमने time management सिखवाड़े छे, अने apart from this time management, accuracy, और consistency, एनी साथे साथे तमने क्याक ने क्याक concentration अन्नो जे तमारो गूण छे, ए concentration एले के एका ग्रता नो जे गूण छे, ए पन क्याक डेवलोक करे छे, तो तमामें तमाम ज नो महत्वच है, इतला माटे ज ए विशयो आपड़ा अपड़ा अप्यास करम मा अलग-अलग लेवल उपर आपपा मावेला छे, तो this is the need of the teaching, now coming to the objectives, with what objectives we are involving ourselves in this teaching process, कई प्रकान अबजेक्टिव साथे आपड़े teaching process माँ आपड़ी जातने इन्वाल करिये छे, तो number one, to bring desired changes in pupils, pupils एलेके विद्यार्थियो, आपड़ा जे पड़ विद्यार्थी जे आपड़ा क्लासरूम मा बैठा छे अथवा तो, अन्य कोई पड़ माध्यम थी आपड़ी साथे जोडाएला छे, तो क्याक ने क्याक एमनामा आपड़े काइक परिवर्तन, नानू एव परिवर्तन लावी शक्किये, उँँ अम्मेशा मारा क्लासरूम मा एक वाक्य मारा विद्यार्थियों ना केतो ओऊचू, मारा जिटला पन विद्यार्थियों मारा क्लासरूम मा बैठा ओए छे, ए विद्यार्थियों ने उँँ केतो ओऊचू, के अमारी जोडे एव नथी के आ विश टका ग्नयान मां थी तम्ये मात्र एक टका ग्नयान पन अमारा क्लास्रूम मां थी क्या अमारा सैशन मां थी लहिने जाओ चो. तो तमारी लाइप मां ए एक टका ग्नयान अधारे 0.1 % चेंज आओ शें. पॉइंट वन परसंट चेंज माटे तमारे अमारों लेक्चर भरवो जोईए, रेग्यूलर भरवो जोईए, जेथी करीने, by having that 5% knowledge, you can get 1% knowledge, and that 1% knowledge will bring change of 0.1% knowledge, तो हुँ तमने 5 टका नॉलेज मारू छे पोतानू, ए जानवा माटे चकासमा माटे क्लासूरूम मा बैसवानू पन ए पास्ट का नॉलेज ना अधार है तमारी लाइप माँ, जे 0.1% change छे, ए 0.1% change माटे तमारे क्लासूरूम मा बैसवानू जोई है, तो this is one of the objective, to shape behavior and conduct, you know, आपड़े सव जानिये चे, के सभ्ये समाज माँ, सवथी अगत्यानू जो कोई contribution होई, आपड़ा तमामे तमा यह पची राजा होई, के पची प्रजा होई, okay, ancient times नी जो वाद करिये आपड़े, तो एवाग खिटलाक सारा सारा teachers से, के जे मने हम्मेशा एक अलग प्रकानू मार्ग दर्शन, एक अलग प्रकानू guidance आपी उचे, के जेना कारणे, एक प्रॉपर behavior आने एक प्रॉपर code of conduct जे केवाई, एनू क्याक ने क्याक शेपिंग थायलू छे, अने एटला माटे, teachers are always having a big responsibility on their shoulders, एवाँ हम्मेशा केतो होचू, मारा अगाउना सेशन मापण में किदू आतू, के teacher नी महत्ता अने teacher नू मान सन्मान सू छे, एवाँ नथी के हूँ पोते teacher छू, एटला माटे आ प्रका नू के एक मार्केटिंग करी रहा छू, पन मने पोता नी मारी लाइप माँ टी होवानी साथे साथे हूँ जे पन समय स्टूडेंट हतो, अथवा तो छू, अथवा तो आवनारा समय मां रहिश, तो ए समय मां हूँ सतत कईक नेक एक शिक्तो गया छू, अने शिक्व आवना कारणे मारू जे भीवियर छे, मारी जे वानी छे, मारू जे विवेक छे, मारी जे बुद्धी छे, मारू जे तरक छे एक यांक ने क्यांक एक अलग दिशा माँ डेवलोप थे लो छे, तो दिस वेरी इंपोर्तन ओब्जेक्टिव, नमर थ्री, अपने नॉलेज घ्यान सतत मेडवता रही आपड़े आ प्रोसेस थाकी नंबर फोर तो इंप्रूब द लर्निंग स्कील स्कील से अपड़ा स्टूडेंस था अपड़े आपड़े इंप्रूब करता रही है अलग अलग जे महाधियम हो चे अनों उप्योग करीने देन दिस वेरी इंपोर्डेंट नंबर फाइव फोर्मेशन ओप बिलिफ आपड़ी जे मान्यत आओ छे समाज प्रत्ये नी पर्टि एक बहुती कंट्रिबियोशन एक बहुती फॉर्मेश जे छे ए लावी शकोच वह वह भान नों चुकिंगे समाज मां जिटला परभीम से जिटला पर इशियू से जिटला पर नेगेटिव साइड से ए ए नेगेटिव साइड्स नूँ जो क्याक ने क्याक आपणे एनालिस करिए तो एनालिसिस नी पाछड आपन ने उ जानवा अमल छे के एना जे टीचर से ए वेक्ती ना अथवा तो ए पर्टिकुलर वर्ग ना ए टीचर स क्या कने क्या का पोता नी जवाबदारी चुके ला छे पोता नी रिस्पोंसिबिलिटी समझी नथी शक्या आपनने जुवा मनती होई चे ए नेगेटिव साइड्स होई चे एले फोर्मेशन ऑफ बेलीफ इस अल्सो वेरी इंपोर्टन तो प्रोवाइड आपनने एफिशेंट मेंबर तो दे सोसाइटी इस वेरी इंपोर्टन थिंग आपने गणी वक्त आपने पोता नी जातने बीज जे अलग-अलग सभ्य समाजना लोको चे एनी साथे कंपेर करता ही ये चे तो वाट इस डिफ्रेंस साथी जे अगर त्यानों डिफ्रेंस है के तमारू जे बंतर चे एनी साथे एक अलग प्रकार नूं घंतर पन एटलू जरूरी चे अन्य ओवर पिरियेड ओप टाइम तम ओड़ प्रकार ने तमरू टीचिंग प्रोवाइड करेंज है तो इस आर आ इस बडिफ्रेंस इनी साथे एक अब्र प्रकार न। थी जे एक जिए अटूर्टिशन अफ सुद्ट पाल गवर तो प्रकार न। इफूर्ट आपन प्रकार न। प्रकार न। न। यम्र लिवर and formation of belief and number six to provide social and efficient member to the society छट्थू जे छे खूब जगत यानू छे कदाच दसमा के बारमा धुरण मा एक विशे मा अपड़े फेल थाईशू तो चाल छे पण ए फेलियोर पछी आपड़े केटा जल्ली पाछा अपड़ा करियर मा बाउंस बैक थाईए छे आने त्यार बाद आपड़े समाज ने सू कांट्रिबूट करी शक्किये छे आपड़े आपड़ा देश ने सू कांट्रिबूट करी शक्किये छे आपड़े आपड़ा फेमिली ने सू कांट्रिबूट करी शक्किये छे पॉजिटिव डारेक्शन मा धेट इस वेरी इंपोर टीचिंग केता हुई है चे अन्य ए मूटा भागे एकदम बॉटम लेवल उपर चे if you will construct pyramid जो तमें एक त्रिकॉण बनाओ तो सौथी जे तड़िया नूँ लेवल चे सौथी जे बॉटम लेवल चे ए टीचिंग नूँ छे एने कैशू आपड़े अपड़ी थौटलेस टीचिंग कहिए चे अने सामनी आने सरण भाष्णा मां जो कहिए तो रट्टाफिकेशन एटले आपड़े सामनी रिते कोई पड़ विशय मां जेमा अपड़ने रस नथी पड़तो एमा मात्रा आपड़े याद शक्ती जे चे अपड़ी जे मेमरी चे एना आधारे जब दिज वस्तो गोखता है चे एक सरस गुजराती शब्द चे गोखवू अने हिंदी शब्द चे रट्टा मारना अने इंगलिश चे टु मग अप सम्थिंग तो आजे बॉटम लेवल टीचिंग नी जे आवाद छे जेना अपड़े कोगनिटिव अने मात्र थोटलेस्टीचिंग अपपानो होए चे मात्र अने मात्र कोईक इन्फर्मेशन कोईक नोलेज मेमरी ना अधारे याद राखवानो होए चे तिस वेरी बॉटम लेवल टीचिंग मोटा भागे अपड़े प्राइमरी लेवल उपर के ज्यां कुईपन बाला तो कोई पन वेक्ति डेवलोपिंग स्टेज मा होए चे तिया आ प्रकानू टीचिंग आपने जोवाँ मड़तू होए चे तीचर इस देर आने टीचर विल इंपार्ट सम नौलेज आने विद्धियार्त याने याद राकी ने ग्रास्प करी ने पोतानी एक्जाम आपता होए चे त्यार बाद जे सेकंड लेवल चे डेट इस अंडिस्टेंडिंग लेवल के जैमां क्यांक विचारों करवानी एक प्रक्रिया चे देने अपड़े के ये छे फुल टीचिंग जो पिरामीड नी वाद करिये तो बॉटम लेवल उपर मेमरी लेवल चे त्यार बाद एना अंडिस्टेंडिंग एक प्रॉपर समझन जो उभी था ये सामे वाड़ा वेक्ति ने तमारा स्टूडेंट ने ये तमारों उद्देश होई चे आने थर्ड एन वेरी इंपोर्टन्ट एन्ड मोस्ट इंट्रक्टिव लेवल जैने कहवाई चे रिफ्लेक्टिव लेवल के तमें जे पन लेक्चर डिलीवर करो चो ए सामे वाड़ा वेक्ति ने तमारों जे स्टूडेंट चे तमारों जे मास से एने खूब सारी रिते ए लेक्चर अंडिस्टेंड थाई चे एने समझाई चे अने ए समझाया पछी ए पोता नी जाते जे कहवाई एक प्रकान नूं एक प्रकान नूं पोता नूं जे सेल्फ एनालिसिस से एक कर शे आने विद देट सेल्फ एनालिसिस ए क्याक ने क्याक ए सेल्फ रिफ्लेक्शन नी जे थियरी छे पोता नूं जे आत्मा निरिक्षन छे ए जे प्रक्रिया चे आत्मा निरिक्षन नी प्रक्रिया ना आधार गणिबिती वस्तुओ ए शिक्ष छे, ओके, that is called reflective level, तो आप पीरामीड मा टोटल त्रोण लेवल छे, साथी उपर, साथी टॉप पर, reflective level, middle level उपर, understanding level, अने थर्ड लेवल उपर, memory level, as a teacher तरीके, तमारे आ त्रोणे त्रोण लेवल उपर काम करवू जोईए, it is expected, you have to work on all these three levels you know, यू जरूरी नथी और यू शक्यापन नथी के तमें पोताना first lecture मा, in very first session of any topic, तमें कदाच reflective level मा पहुची शको, जो तमें पहुची शको, if you can reach to the reflective level, then it is well and good, okay, पन सूनर और लेटर, slowly and gradually, from memory level, you can jump to understanding level, and from understanding level, you can jump to reflective level, and from understanding level, you can jump to reflective level, अने एना माते, जे thoughtless process थी, अपर thoughtful level नी जे process से, जे memory level थी, reflective level नी जे process से, ए प्रोसेस क्यांक ने क्यांक as a teacher तरीके, तमारे करवी जोई है, then and only then, तमारो जे session छे, तमारो जे lecture छे, ए क्यांक ने क्यांक interactive बन छे, विद्ध्यार्थियों पन एमाँ actively रस लेश है, हूँ अम्मेश आई जानतो हो जो, के तमारा विद्ध्यार्थियों ने, तमारा स्टूडेंस ने, तमारो लेक्चर अटेंड करवानी क्यारे मज़ा आवे, गणी वक्त यह हूँ था है, के कोई, कोई particular faculty नो session आपड़े अटेंड करिये, तो ए session अटेंड करिया पछी, तमारा मोड़ा पर एक अ साथे काम करतो है, तो आने मातर तो जे तमारा स्टूडेंट ना मोड़ा उपर ए प्रकान नो चाम, ए प्रकान नी जे स्माइल चे आव शे, आने इटला माटे जे टीचर तरीके तमारे खुब जे एनरजी साथे लेक्चल लेओ पड़े, तो जो तमारो वाईस कदा च दीम with which we have to enter in our classroom, जरे पन आपड़े classroom मां एंटर थाईए चे, तो आ त्रोने त्रोन लेवलों ने आपड़े ध्यान मा राखवा जोईए, Now, characteristics and basic requirements थोड़ुक अईयाँ जड़ब थी जेश, बिकाज आगड़ पण एनो क्याक ने क्याक रेफरेंस आपेलो छे, learners characteristics नी साथी पहला आपड़े वाद करिये, तो as a learner तमारा classroom मां तमारो जे पन विद्यार थी छे, एनने किटला characteristics से, जेंके personal characteristics, आपड़े घणी वख़त एउँ केता है ये छे क्या विद्यार्थी खुब होशियार छे, आ विद्यार्थी एवरेज छे अथ्वा तो आ विद्यार्थी डल छे, तो this is personal characteristics, तमारा classroom मां जो 100 विद्यार्थी यो बैठा आशे, तो जरूरी न थी के 100-100 विद्यार्थी नू ग्रास्पिंग जे छे, 1200 विद्यार्थी नू जे concentration चे एक सर्खु जशे, एवीज रिते तमारा classroom मां जे पन विद्यार्थी बैठो चे, जे पन learner चे, एनू academic जे background चे, एक दाच सर्खु नहीं होई, घणी वखत एउँ बने, मारा पोतानाज case मां एउँ थतु आतु, कि माने math मा थोड़ीक ओची समझन पड़ती थी, थोड़ी एले घणी ओची समझन पड़ती थी, तो हम्मेशा सामने विद्यार्थी करता मारी जे math नी understanding होई, basic understanding एक घणी एक सामने विद्यार्थी करता थोड़ीक ओची हती, तो जहां सुधी मारो teacher जे छे, मारो जे प्रोफेसर छे, अथवा तो मारा classroom मा जे पन वेक्ती मने भणावी रहो छे, ए लेवल थी, चालू ना करे, तेहां सुधी मारी understanding again match नती थती, तो अहीं खास एक वस्तू अगत्यानी होई छे, के जहरे पन एज टीचर तरीके classroom मा तमें enter थाओ छो, तो हम्मेशा एटलू अगरू पन ना भणाओ, के जे तमारो जे सामन्य विद्यार्थी छे, जे एक तम डल विद्यार्थी छे, एने भणवा मा मुश्केली पड़े, अने एटलू सेलू पन ना भणाओ, के जे तमारो साउथी स्कॉलर विद्यार्थी छे, एने एटलू लागे के शिट आ लेक्चर भरी ने, क्याक ने क्याक मने ए प्रकानी मजा ना आवी, मने के एक नव जानवा ना मढ़िऊ, तो ए बैलेंस ऑल्वेस तमारे क्याक ने क्य चनमा कोई विद्यार थी, सतत काई प्रकाननों निूसंस क्रियेट करतो है, वातों क्रियेट करतो हुए, तो ए प्रकानी जे घटनाओ थती होए चे, ए प्रकानी घटनाओनों साउथी मोटू कारण है चे, क्याक ने क्याक एज टीचर तरीके तमे एना लेवल ने मैच नती थाई सकता यहनी जे frequency छे ये frequency तमारे मैंच करवी पड़े और एफ रिक्वंसी मैच करवा माएंटे आज ये characteristics से personal characteristics होई academic होई social होई emotional होई और जे cognitive characteristics से ये तमामे तमाम characteristics से तमारे ध्यान मा लेवा जोईए उस सप्ष्ट पने मानू छू कि कोई पण केंपस मां ए स्कूल केंपस होय ए कॉलेज केंपस ओए एक वद्थ्यार्थिक दॉं संपूर्ण रिते क्रिएंट कर रहा वियारंड क्लास रूम मा थि से कृणद हो अपड़ा क्लास्रूम मा थि बहर कर शोग यह मुंसेंट क्लासरूम शोगा है एनी जे पण त्यारे नेगेटिव डाइरेक्षन नी जे एनरजी छे युनो ए नॉटोरियस से तोफानी छे एटले एक वस्तुत बोग लियर छे के सामने विद्यार्थी करता एनी जे उर्जा छे एनी जे कैपेसिटी छे ए थोड़ी वधारे छे त्यारे जे नॉटोरियस से त्यारे जे तोफानी छे तो एज टीचर तरी के वाट इस यॉर रोल के एज नेगेटिव एनरजी छे एनने क्या पॉजिटीव डाइरेक्षन मा तमें चैनलाइज करी शको अने घणी वक्षत एव जोएलो छे के साओथी जे तोफानी विद्यार्थी होए पोताना स्कूल पोताना कॉलेज अब्यास दर्ब्यान एज विद्यार्थी आवनार भविश्य मां का एक मोटा मिरेकल्स करे छे पोतानी लाइप मां अने पोतानी कारकिर दीने एक नव आयाम पन आपता होए छे तो एमां साउथी अगत्यानों जे रोल छे एचे टीचर नो तो वेनेवर यू आर एंटरिंग इन्टो अ क्लासरूम जहरे पन तम्हें क्लासरूम मां एंटर थाओ छो तो तमारों जे लर्नर छे तमारों जे स्टूडेंट चे विद्यार्थी चे एना क्रेक्टरिस्टिक्स खास जानवा जोई है गणी वख़त एऊ था तु आए छे के क्लासरूम म 10 मिनिट केम लेटा हो कदा चैने कोईक बस मडवा मां मौडू थाओ अथवा तो पछी रस्ता मां पंचर पड़िऊ यूनो आ प्रकाना के प्रश्णों थता होई छे आने घणी वख़त यू पन थतु है के घणा विद्यार्थी यूनी ये के भी आदत होई के 15 मिनिट पंची तमें आमने पूछो तो एलोको तमने खोटा बहन आपसे के सर ढू थाओ तू आम थाओ तू तू तो तो एज टीचर तरीके तमारी पासे या बनने प्रकाना विद्यार्थी यू चे यूर याविंग इस टू तू आइपस अब स्टूडेंज के वह विद्यार्थी तोंहरे सदलन के सब्सक्क नाइन रहर टेचिंग के लिए चे के डेमोग्राफिक इन्फरमेशन एक आया बेग्राउंड माथी आवे चे कई लोकालेटी माथी आवे चे एनी एज एनू जेंडर यूनो तम्हें जे रिते मेल स्तूडेंसे त्हे ट्रीट करिशद्यों यह हममेंषा के फ्यमेल होई चे लेडी स्टूडेंस होई चे हममेशा atau फ्या थोड़ाक सैंसिटिव हई तो क्याकर एक यह सैंसिटिव फ्यासyes तो पने तमारे कंसीडर करवी पड़े अने जो मेल होई तो एनी थोड़ी टफ फिलिंग्स होई तो ए टफ फिलिंग्स ने पने तमारे कंसीडर करवी पड़े वह हम्मेशा मानूँ छू के तुम्हें जो टीचर छो कोई पन लेवल उपर तो टीचर तरीके तमारू मनोव इग्नानिक तरीके नू पण एक अलग प्रकानी जवाबदारी छे एक अलग प्रकानी रिस्पोनसिबिलिटी छे काण के तमारू विचारू के दर वर्षे एवरी यर अलग-अलग जन्रेशन म थी मानों के तमारों 20-25 के 30 वर्ष नो अनूबव होए तो तम्हें विचारू के 10-10 वर्षे एवरी डिकेड दर दर वर्षे तमारों जे स्पैन छे तमारों जे आको क्राउड छे एक क्राउड नी मेंटालिटी एक राउड नो जन्रेशन गैप ए बद्दीज वस्तू चें ने मैच करवानी होए तो दिस इस वेरी इंपोर्टेंट पर्सनल केरेक्टरिस्टिक्स मां कल्चरल बैग्राउंड मैच्योरिटी एक परिपक्वता लेंग्वेज एक भाषा जे पची सोशल एकोनॉमिक स्टेटस स्पेशल नीड्स ओफ लर्णर ग्रूप सच पर्टिकु लर्णर ना यह तमारे कंसिडर करवा जोई है एकेडेमिक्स रिलेटेड जे केरेक्टरिस्टिक्स है एमाँ एजूकेशन टाइप एजूकेशन लेवल एनू जे नौलेज छे ए प्रकार नी वातों छे कोग्निटिव केरेक्टरिस्टिक खास करीने विद्यार्थी नी जे म स्टूडेंट होए कि जे क्लास्रूम में कई ज बोलता ना होए और अमों खूब एक्स्ट्रोवर्ट टाइप ना आए लेके बहीर मुखी टाइप नूं व्यक्तित्व होए तो घणी वखत आब दी वातों पन तमारे क्याक ने क्याक ने क्या कंसिडर करवी पड़े ए लोक पर अपार्ट फ्रम स्टडी जे लाइफ लॉंग स्टडी छे एना रिलेटेड प्रोब्लेम्स मापन तमारा अनुभव पोता ना अनुभव शेर करवा जो ही है और क्याक ने क्याक एने सतत काउंसेलिंग तमें करता रहो जेथी करीने विद्ध्यार्थी हम्मेशा तमारा म पर तमें एक एक एमोशनल टच क्रियेट करो जो तो एविद्ध्यार्थी तमारा लेक्चर माटे गम्मे तेवी कप्रामा कप्री परिस्थिति उपन सहन करीने एक तमारों लेक्चर भर्षे औने एक तमारी कहेली वातों मान्षे एले इट इस वेरी इंपोर्टन्ट के तमें आप बद्धाज केरेक्टरिस्टिक्स स्टडी करो दरेके दरेक हुँ नथी केतों के यूनो त्रूआउट दा यर पन जारे जारे पन तमने एक तक माड़े चे तमारा विद्ध्यार्थियों माटे विचारवानी एना स्कील छे एनी जे मगज नी एक मानसिक शमता के मानसिक कैपेसिटी छे यूनो आपड़े सव जानिये चे हम के दरेक बालक एस स्पेश्यल छे दरेक दरेक विद्ध्यार्थी ए पोता नी रिते स्पेश्यल छे कदाच कोई ने गणितमा ना खबर पड़ती हुए तो ए की एना जी स्ट्रेंथर एरियास से इस्ट्रेंथ एरियास वधर हरे पड़ता यूनों स्ट्राउंग बने और साथे साथे यहें विकनेसिस से विकनेस एक विकनेस किốcब्ड़ाटमें करेदे पड़त सब्राइड था है यह वो हम्मेशा ऐसे टीचर तरीके आपड़ों प्रायतन हो जोई है अगर थीना पन केटला केरेक्टरिस्टिक्स खास डेवलोप थायला होवा जोई है नमबर बन क्यूरियस सतत जिग्णाशा वृत्ति तमाराओ हमा होवी जोई है कोई पन प्रकार नूँ कोई पन लेवल नूँ नौलेद तमने मड़ी गयू क्यारे पन सेटिसफेक्शन वाड़ी जे फिलिंग छे ये फिलिंग तमारामा ना होवी जोई है यू हेव टू बी ओल्वेज अन्सेटिसफाइड इफ यू वां टू लर्न सम्थिंग तमारे जहरे पन कईक नव भनता रेवू छे कैक नव ग्न्यान मेलवता रेवू छे तो क्यारे पन संतोस नी जे फिलिंग छे ए संतोस नी फिलिंग तमारामा आवा ना देशो नेवर बी सेटिसफाइड विट यूर प्रेजेंट नौलेज और प्रेजेंट स्कील हम्मेशा जहां सुधी स्वास चाले जे त्यहां सुधी एमा सतत कैक ने कैक उमेरो करता रेशो तो तमने जीवन खूब आनन्थी भरपूल लाक्षे कैरफूल अंडरस्टेंडिंग एक अलग प्रकार नी समझन शक्ती घणी वखात यह है चे के वाईली बाबा तो तो लगबग बदाने समझाती हुए चे पन घणी वखात आखो ना इसारे पन काम थतू है चे अने न कैवाईली वातों पन जो तमने समझाई जाए तो यहनो मतलब क्याक ने क्याक तमारी जे अंडरस्टेंडिंग चे समझन सकती चे एक खूब चीवट भरेली चे खूबज कैरफूल चे देन विलिगनेस टू लॉन सतत एक इक इच्छा शक्ती काईक नव भणवानी काईक नव शिक्वानी होवी जोई है इंट्रेस्ट एन एटिट इनर वर्ल्ड मां अथवा तो आउटर वर्ल्ड मां तेम छता पन तमारों जे रस से अने तमारों जे अभीगम चे यह हम्मेशा हकारत मक हशे तो तमें क्याक ने क्याक ए परिस्थिती मां थी बाहर खूब जल्ली निकड़ी शक्सो घणी वकत उमर ना केटलाक तबक के हर निकड़ वा मार अगता हो तो तमारों रस अन्ने तमारों अभीगम खूब जगत यहलों जिनगी ना बधा यो दिवसो एक सर्का होता ना थी जिनगी nettा बधा तो आपने आधारेज आपनों चे सक्सेस रेशियो चे एक सरस हिंदी मूवी माई उख कहे लूपन चे आने तमने वेदाने याथ पण हशे के आप हमेशा मतलब काबीलियत के पीछे भागिये कामियाबी के पीछे कभी ना भागिये सक्सेस सक्सेस इस मेर इल्यूजन आई वर अल्वेश से के सफड ताय मात्रा ने मात्र एक प्रकार नो ब्रह्म चे एक बहु दिवसों टकती न थी पन जे खुब अगत्यनू पासू चे तमारा जीवन नू ए पासू चे तमारी पोतानी आवड़त तमारी पोतानी जे काबेलियत चे आपड़ा जीवन नू आपड़ा सहुना जीवन नू अंतीम सत्य चे तो मैं मतलब हुँ दर वक्ते केतों हुचू के सक्सेस मेर इल्यूजन अधा अल्टिमेट ट्रूथ अप द लाइफ इस यूनू एक्सेलेंस यले हम्मेश आपड़े एक्सेलेंस तरप आपड़ी जातन अपड़ी कॉंस्टन्ट थिंग इन दिस वर्ल्ड एन देट इस चेंज आदुनिया माँ जो साउती सापेक्ष कोई वस्तू हुए तो ये परीवर्तन चे वरवर्चे तो ये परीवर्तन बदला ता जमानानू जे पन परीवर्तन चे एज लर्नर तरीकि अत्यारत में जोई दिदाया चो कि आपड़ी पासे face to face classroom teaching अवेलेबल नथी यह नथी कि आपड़ी जे भणवानी प्रक्रिया चे आपड़ी जे शिक्वानी प्रक्रिया चे आपड़ी बंद करी देए अथ्वा तो बंद करी दीदी आपड़े यहना बीजा ओप्षेन्स सोधी नाक्या जरूरी यातो ए सोतखोड़ोनी जन्नी चे आथी 4 मैना बेला कोई यह नतुँ विचारियों के अविरते नेटस्लेट ना पण ओनलाइन कोचिंग क्लासीस थाई शके औने ए कोचिंग क्लासीस 2.8 मैना ना होई शके औने मात्र nue नहीं के बेड़ी मैना जे कोचिंग क्लासी ए बे एडी महिना दर्मियान अज पण आनू अत्यारे लाईव स्ट्रीमिंग थाई रहो छे आनू अत्यारे फेस्बूक पेज उपर पण लाईव छे ले कदाज कोईक विद्यार थी अत्यारे ना जोई शके कदाज एनी अनुकूरता अत्यारे जोई शक्वानी ना होए तो लेटर ओन भविष्ये मां ए पोता नी अनुकूरता प्रमाणे पोता नी सानुकूरता प्रमाणे आ लेक्चर जोई शक्ये छे तो दिस इस वट चेंज कदाज क्लासरूम मां फेस टू फेस आपड़े लेक्चर कोई डिलीवर करें तो एमां आ प्रकार नी सगवड नथी होती पड़ यहां सगवड छे पड़ ए सगवड क्यारे तमने अवेलेबल थसे जहरे तमें आप बदलाता चेंज साथे तमारी जातने मैच करो तमारी जा पेना नी जे फिलिंग चे एक लागनी चे एक भावना चे ए सतत अज लर्नर तरीके तमारा मां होवी जुए नंबर वन क्यूरियस नेवर बी सेटिसफाइड नंबर टू केरफूल अंडेस्टेंडिंग इस रिक्वाइड नंबर त्री विलिंगनेस टू लर्न नू तिंग परिवर्तनावीर ध norm legend तू उने खुबट जडवती ऐक्सेट कर शो जेक्सेटलू जडवती तमें एकसप्त कर शो एकल्स मारकेटमाँए प्रेक्टिकलल वर्ल्ड मा चाल शो अन्फनल एक इंटर्नल स्पार्क हो आंज एंटर्नल मोटिवेशन नो इसातत तमारा मां होव जोई है जेती करी ने तम्हारी जे टीचिंग नी प्रक्रिया चे अन्य लर्निंग नी जे प्रक्रिया चे एक खुबत सरड़ था थी थाए अने एनु तमने आउटकम पण इटलू सारू मड़े फैक्टर्स अफ्रेक्टिंग टीचिंग जे पन टीचिंग रिलेटेड फैक्टर्ससे नमर्वण ऐजूकेशनल कौलिफिकेशन ओफ टीचर तमारो जे टीचर छे एनु एजूकेशनल कौलिफिकेशन सूच गंधी वखत यह यां एउँ मिसकंशेप्शन लोकोंना मघजमा हो लेक weeds के ऐबनी जे ट्राडी एजूकेशनल सिस्टमदी फिट्रमारी त्रेडिशनल एजूकेशन सिस्थम में धेप्ट पुलीकेशन स्दूल पर के मैं एवा किटलाए लोको जोएला चे मारी आसपास मारा समाज मां मारा देश मा अन्य आ दुनिया ना विश्व फलक उपर के जे लोको पासे ट्रेडिशनल कोई पन डिग्रीज ना होवा छता पन ए लोको खुब हज सारा यूनो टीचर्स पन होई चे ए लोको खुब ज सारा यू नो एकेडेमिक श्यन पण होई छे जमके आपड़ा जे धर्मगुरु ओ छे बरबर छे धर्मगुरु क्या है कोई जग्या है यू फॉर्मल टीचिंग लेवा गया नथी होता अथ्वा तो कोई फेमस स्पीकर्स होई छे तो घणी वकद जरूरी नथी के फेमस स्प आध्वा तो एनि मार्क शिट्स पन ओर पिरियड ओप टाइम ए वक्ति ये पोतानी लाइप मां कोई पण प्रोसेस ने अथ्वा तो कोई पंचे विशय छे एन्ने कितलों एक्स्पलोर करे ओ चे एमां थी कितलों एक्स्ट्रेशन करें चे एना अधारे एनू एजूकेशन कॉलिफिकेशन नक्की थतू है जे उगे नहीं एक वाद हम्मेशा कहतो हो छू अन्य यह पन कैश के जरूरी नथी के नेट स्लेट चार वकत क्लियर करवा थी के जी सेट बै वकत क्लियर करवा थी पार्थ रश्मिकान भट सारा टीचर बनी गया सारा टीचर बनवा माटे नेट स्लेट करवू ए जरूरी छे पण एउँ नथी के नेट स्लेट करवू एटले हूं पोते एक सारो टीचर छू उँँ सारो टीचर त्यारेज थाई शकू जैरे नेट स्लेट नी मारी जिया सफ़ड ता छे ए सफ़ड ता हूं आवनारी पेडिय यह सुधी आवनारा जे जनरेशन से जनरेशन से उन पहुंचाड़ी शकूँ अने मारा विद्यार थीओ पण आवनारा समय मां आ एक्जाम खूब जडब थी क्लियर करें मने सांभड़या पछी तो हूं साचो टीचर केवाई अन्य तो मारू नेट स्लेट नू जे कौलिफिक अन्य तो टीचर तरीके आख खूब अगत्य नी वस्तु छे त्यार बाद स्केल्स खूब जगत्य नी एज टीचर तरीके तमारी जोड़े केटलिक बेजिक स्केल्स तो हौवीच जोई हूं हम्मेशा मानतों चू कि तमें कोई पण विशय ना टीचर हो जरूरी न थी कि त अकाउंटन सी विशय नो टीचर चू उपन तेम चता मारी जे भाषा चे जम के गुजराती होए के हिंदी होए के पची इंगलीश भाषा आ त्रोण भाषा हूं जानूँ चू तो आ त्रोण भाषा मने खूब ज सारी रिते आने खूब ज स्पस्ट हूँ जे पण का एक श भाषा ने खूज ए बोलवा मागो चूँ ए जे रिते समझी शके एले भाषा ए तमारी एक स्कील चे ए तमारी आवड़त चे एवी जे रिते क्लासरूम मा जे रहूं भणावी रहो हूँ तुमारू जे बौड़वर्क छे ए बौड़वर्क खूबत सुन्दर हूँ जोई गणी वखत यह उठाए के सारा टीचर हुए पड़वर्क एट्लू सारू ना हुए तो एक तला इफेक्टिव नथी थाई शकता तो अब ती जे बाबतों छे तमारी स्कील्स से अने स्कील्स हम्मेशा एक चौकस प्रक्रियाना आधारे स्टेप बाइ स्टेप डेवलोप प्रोसेस से इस सतत राखवी क्यारे पन बंद ना करवी जेती करीने तमें सारा टीचर्स बनी शको एक्सपीडियेंस ऑफ टीचर जिटला अनूभवी टीचर तमें बन्शो जिटला अलग-अलग प्रकान अनूभव तमें कर्षो एटला तमें वधारे एक्सेप्ट थशो जहें के मारी लाइप मां मारा करियर नी शरुवात जो उन्तमने कहूं तो एक सेल्फ फाइनांस कॉलेज मां भणावाथी करी अन्य यहां पड़ विजिटिंग तरीके भणावाथी करी तो विजिटिंग मां बनाविव त्यार बाद कॉंट्राक्च्वल फैकल्टी तरीके भणाविव त्यार बाद त्यां थी डाइरेक एक प्राइवेट उनिवर्सिटी मां में भणाविव प्राइवेट उनिवर्सिटी मां एक आखो जे केवाएके बैचलर डिग्री नो आखो प्रोग्राम डिजाइन करयो अन्य त्यार बाद फरी पाछो एक सरकारी जे एजु काम पर पहुंचेयों चूँ जे पंड की सफ़ड ता असल करी चे आनुबहुना आधारे एले एज टीचर तरीके हम्मेशा तमारे आ प्रकान ना जे अलग-अलग अनुबहु छे अलग-अलग अनुबहु हम्मेशा करता रेवु जोई है जे थी करीने तमने बैवस्तु खब विश्यमा रिपिट ना करो इटले खूब अनुचे एक्स्पिरियंस आप टीचर त्यार बाद क्लास्रूम नुचे अन्वायर्मेंट छे एक खूब अनुचे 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 हम्मेशा एक वस्तु कहतो हो चूँ के एज टीचर तरीके हमारे तमें पोते गम्मेते परि प्रफुल्लित करे एवु हो जोई तमारा इंटर्नल जे पन कॉन्फ्लिक्स आलता होए पन एनुचे पन तमारा चेरा उपन ना आवादो अने टला माटे जूँ एवु मानतो हो चूँ एक सारोटीर हो है हम्मेशा एक सारोटिर पन होए चे कारण के ने गम्मेटे परिश्तिती माथी पसार पं थावु पड़तो है चे ने तेमचदा एना मोडा पर रीएक्शन नऍथी पन आवा देवा पड़ता तो only reason is के तमारा रियेक्शन तमारी सामे बैठेला साहीट अथवा तो जे सो विद्यार्थी छे ए सो विद्यार्थियों ने कई अलग प्रकानी असर आपी जता होए छे लेट इस वेरी इंपोर्टन के क्लास्रूम नू तमारू एन्वार्बेंट खुब जा पॉजिटीव रे एनरजी सब्सक्राइब क्लास्रूम होए जो तमारी जोड़े सारू बॉर्ड होए तो एना थी पन क्याक ने क्याक तमारी जे टीचिंग लर्निंग नी प्रोसेस से वधार इफेक्टिव बनती होए छे त्यार बाद एड्मिनिस्ट्रेटिव पॉलिसेज ऑप स्कूल और कॉलेज औ इंपोर्टन थिंग उहम्मेश आयों केतो हुझो के कोई पन देशना डेवलोपमेंट माटे फोर डेवलोपमेंट ओफ एनी कंट्री एनी एकोनमी जे पाया नी बे बाबत हो छे एक ए देशनू एजूकेशन सेक्टर अने बिजू ए देशनू हेल्थ सेक्टर एक तमारों जे पन नागरिक छे तमारों जे पन विद्ध्यार्थी छे ए बाउद्धिक रिते एटले के मानसिक रिते तमामे तमाम परिस्थिती माटे सज्ज हो जोई है एनी पासे खुब सारू नॉलेज हो जोई है अने ए तोज शक्य होई जरे एदेशनू एजूकेशन सेक्टर हेल्थ सेक्टर एडले के आरोग्य शेत्र के तमारों जे नागरिक छे ए सारीरिक क्रिते हमेशा शक्षम रहे आपने सव जोई रहा चे के अहालना संजोगों मां आप ए खुब जगत्यानी बाबत छे एक तमारी जे बहुद्धिक बाबत हो चे और बीजी तमारी जे सारीर परिक आप बनने हेल्थ खुब जगत्यानी चे अने ए तोज आवे जहरे एजुकेशन सेक्टर ने तमे सतत क्याक ने क्याक फोकस करो चो यहने सतत डेवलोप करो चो त्यार बाद सबजेक्ट मेटर तमे जे पन विशय भणाओ चो ए विशय मां तमे कई प्रकानी मेटर कई प्रकानूं मटीरियल कई प्रकानू सहीत्य यूज करो छो अने ए सहीत्य विद्यार्थियों सुधी पहुचाडो छो अने त्यार बाद parental expectations एले तमारा वाली नी अपेक्षाओ कई प्रकानी चे गणी वखत यू होए के कोई विद्यार्थी बणवामा डल होए तो एना तरप क्या है एना parents पन नथी ध्यान आपता अथवा तो एना teachers पन एना तरप सतत दुलक्ष सेवे जहें एमने कदा चे उओ है के कारी लेश्य एनी रिते अथवा तो भविश्यमा कई थशे आम थें यू नहीं सतत तमारा तमारू जे कांसेलिंग छे तमारा विद्यार्थी प्रत्यनू तमारा बालक प्रत्यनू ए सतत ए प्रकानू होँ जोए के एने एक पॉजिटिव एक फीलिंग आवे एने एक प्रकानी हूफ मड़े एक प्रकानी जे वामनेस से ए तमारा तरप थी मड़वी इंस्ट्रक्शन फैसिलिटीस लर्निंग एर्वार्मेंट एन इस्टिटूशन आनी चर्चा आमने आगड पन आपडे करी आने हजु आगड नी स्लाइड से एमा पन आपडे करी शुँ यस दिस इस वरी इंपोर्टन थिंग आ खुबज अगत्य नी वाद छे फंक्शन्स टीचिंग सौथी पहला आवे चे डायागनोस्टिक फंक्शन्स यहले जहरे पड कोई विद्यार्थी तमारा क्लास्रूम मा एंटर थाए चे यू हैव टू यूनो हैव हाइस लेवल ओफ यूनो डायोगनाइस आपडे खदा जे डायोगनाइस सब्द छे डॉक्टर ने त्याहरे आपडे जता होई ये चे त्यारे आ सब्द वापर ये चे कोईपन आपडे बीमारी थी पिडा था हिए अथवा कोईपन फेजिकल तम जो आज ये तो मेडिकल टम्स रिलेटेड छे पन एज टीचर तरीके आज ये डायोगनाइस्टिक फंक्षन छे ये तमारे कई रीते पनफर्म करवानों चे तो जहरे पन तमारा क्लासरूम मां कोईपन स्टूडेंट एंटर थाए चे त्यारे हम्मेशा ए स्टूडेंट न तो आज इंट्रेक्षन वजचे तो आज इफेक्टिवनेस वजचे त्यार बाद ए डायोगनीसिस करेया पच्छी क्याक ने क्याक एना अधारे तमारे एनू प्रिस्क्रिप्शन जेम डॉक्टर कोईपन रोगनू निदान करे तमने के भी सर्दी चे कौक छे तो एना अध प्रिस्क्रिप्शन आपपानू चे अवे प्रिस्क्रिप्शन जेना माटे आपपानू तो तमारा विशय ने लगता जे पन तमारा ओब्जेक्टिव से जे तमारा लन्निंग आउटकम्स से ए आउटकम्स क्याक ने-क्याक तोज अचीव थाशे जो तमारो विद्ध्यार् प्रॉपर रीते झालू आशे, अने ए डागनोसिस पछी तम्हें इने प्रिस्क्रिप्ष्ण प्रॉपर रीते आपेलू आशे, अने त्यार बाद आब नने वस्तु, आ बनने प्रक्रियाओ, आब नने फंक्षन्स परफॉर्म करे आपछी, जे साउती अगत्यानू, जे थौ नंबनु जे function छे एचे evaluative function तमें विद्यार्थी ने observe करेओ एना आधार्य तमें विद्यार्थी ने भणावियो पन एविद्यार्थी किटला अंचे बनी शक्यो अथवा तो एक concept किटला अंचे समझी शक्यो ए मातर तोज खब्र पटशे जरे तमें एनू evaluation एटले के मुल्य मुल्यांकन कर शो यह खास एक अगत्यानी वात हुँ तमने करू के आपड़े तियां हजूपण मुल्यांकन माटे खुब ज टिपिकल कई शकाए ए प्रकार नी आकी एक सिस्टम छे आपड़े अत्यारे हाल मा भारत मा जे एजुकेशन सिस्टम फॉलो करी रहा चे अजब Зबटे लड मैक को ले bio जिस्टम टैवलोक करी ति अनुक कarbeiten कॉलोणियान एजुकेशन सिस्टम तमे ए त्यार जो तो हुआँ यह मानू छूप कि श होंकिती आको कोलोनियन एजुकेशन स्सिस्टम आपड़ी कररेा, आपड़ी क्याने च्छे नहीं आपड़ी क्यार। पण सम्हाव 200-800 वरस थी आज सिस्टम नो भाग आपड़े बनेला छे अने आज सिस्टम ना अधार आपड़ी टीचिंग लर्निंग नी प्रक्रिया छे पण जो थोड़ा गणा वर्षो पहला एले के प्राचीन काणनी जो अपड़े थोड़ीक वात करिये तो आपड़ी जो ओड़ीनल सिस्टम भणतर नी हती ए गुरुकुल सिस्टम हती अने ए गुरुकुल सिस्टम ना ए फाइदा आता के कोई पन विद्यार्थी 84 प्रकाणनी अलग-अलग नोलेज जहरे पने गुरुकुल सिक्षानों भाग बने तो एने मणतू हतु ए विद्यार्थी ने अस् विद्यार्थी ने रसोई पण बनावता आवडे, विद्यार्थी ने घर नू कामकाज पण आवडे, तो that was our original education system. पण समयान तरे जे आ अलग-अलग लोकोई भारत उपर आकरमनों करया, अथ्वातो अलग-अलग प्रकार ना जे प्रकार ना राज करया, एने परिणा में क्याक ने क्याक आपड़े colonial education system नो भाग बनी गया, अने colonial education system मा अत्यार आपड़े जोई रहा छे, कि education करता examination नी वधारे वाद थाई छे, आपड़े तमाम क्याक ने क्याक आप प्रक्रिया मा थी पसार थाएला छे, अने ए प्रक्रिया मा सतत आपड़े यू अनुभविव छे, कि आपड़े जे पन कही बनीये छे, जे पन कही शिख्ये छे, एनो उप्योग मातर एक सेमिस्टर अथवा तो एक एकजाम पूर्तो जो मर्यादी थोई छे, जे दिवसे ए अभीगम बदला छे, ए नेरेटिव बदला छे, ए दिवसे कदाच आपड़े देश वधारे तरक्की करीशक से, हालमा तो तरक्की करीज रहो छे, पड़े दिवसे तमामे तमाम शेत्र मा भणतर मा आभीगम बदला छे, ते वक्षते अपड़े कदाच वधारे जड़ब थी, आगण पड़ वधी शकीशु, अन्ये आपड़े जे सपनु छे, विश्व गुरु भारत नो जे सपनु छे, आपड़े खुगत जूनी संस्क पूरू तीचे वी आर हैविंग रिच कल्चर एन हैरिटेज एस अपनू कदाच पूरू पन थाई शक्षे तो एज टीचर तरीके आ त्रोन फंक्शन्स तमारे सतत परफॉर्म करवा पड़े डाय डाय गनॉस्टिक फंक्शन्स प्रिस्किप्टिव फंक्शन्स एन प्रोसेस मां सामड़ी रहा चे पड़ागोजी अने पैराडिम्स जे कहवाई चे अबे शब्दों शू छे पहलं पहला तो एनने आपड़े समझे पहलों सब्द चे पैराडिम्स पैराडिम्स नो मतलब थाए के सेट ओफ फॉर्म्स आईडियाज पैटन्स अल उफ विच कंटेन अ पर्टिकुलर एलिमेंट घणा बदा आईडियाज घणी बदी पैटन्स नो जे एक सेट चे एक समू छे कोई पर्टिकुलर एलिमेंट मां टेने कही है चे पैराडिम्स अने बिजो जे शब्दा चे चे पैड़ागोजी टीचिंग अने नन्निंग नी साथे हमेशा जारे पन कोई हायर एजुकेशनल इंस्टिट्यूट साथे डील करता होई तो टीचिंग पैड़ागोजी नी वात थती होई छे अन्या टीचिंग पैड़ागोजी इस सू छे तो ए आर्ट और सायन्स एड़ले के कडाज पन छे अने विग्णान पन छे एक प्रकान पन राखवो पड़तो होई चे अने कितलोग सायन्टिफिक एप्रोच पन तमारे डेवलोप करवो पड़तो होई चे अन्ड डिपेंडिंग अपन अपन धेट एप्रोच देरार फोर आइडेंटिफाइड फेजज ऑप पैड़ागोजी कोई पन एजुकेशनल इंस्टिउ मां जहरे पन तमें टीचिंग पैड़ागोजी नी वात करता होई जहरे पन तमें टीचिंग लर्निंग नी प्रोसेस नी वात करता होई तो चार वस्तु खूब जगत त्यानू चे नंबर वन प्लानिंग यूव टू प्लान यॉर सैशन ओके लाइक गणी वकट आपडा अने भारत नी बार विश्व फलक पर आपड़े जोई है तो किटलिक सारी सारी यूनिवर्सिटीज से किटलाक टॉप मोस्ट इंस्टिटूशन जहें के बिजनेस मैनेजमेंट नी वात करिये तो वर्ल्ड नी सौथी प्रथम नंबर नी जे संस्ता चे चे हार्वर्ड उनिवर्सिटी अने इंस्टिटूट से एने रेंक सापे चे अने रेंक ना अधार एनी जे क्वालिटी छे ए प्रकान नी बाबतों नक्की थती होए चे तो काले जे रेंक आवे या ए प्रमाने भारत नी सौथी टॉप नी जे बी स्कूल चे देट इस आई-म अमदाबाद अमदाबाद मां जे इंडियन इस्टिटूट अब मैनेजमेंट आवे लू चे ए छे तो वाट इस डिफरेंस बीट्वीन हार्वर्ड बिजन स्कूल एंड आई-म अमदाबाद केम आई-म अमदाबाद हजू शुदी हार्वर्ड बिजन स्कूल शुदी नथी पहुंची श इस फेज़े लोको खूब सारी रीते समझे पन छे अन्य खूब सारी रीते समझेया पची एनूची इंप्लिमेंटेशन छे खूब अगत्य अनूची खूब अगत्य नूची खूब महत बनूचे लिए नंबर वन प्लानिंग एउँ कहवाई छे अके इफ यू वांट स्कूल फोर वन आर जो एक कल्लाकनू सैशन तमारे हर्वड बिसने स्कूल मा एज़ टीचर तरीके एज़ प्रोफेसर तरीके लेवू होए तो एना माटे त्रोन थी चार दिवस्तनु सतत मैनत अन्य सतत प्रिपेरेशन करवी पड़े इफ यू विल नॉट प्रिपेर फोर थ्री फोर देज बाई कंसिडरिंग ओल आस्पेक्स रिलेटेड तू थेट पर्टिकलर टॉपिक तो कदाच यू थाए कि एक कल्लाकनू सैशन ज्यारे आवे देन यू फिल यू नो ओफेंड़ बाई समवन ओफेंड़ बाई यूर स् स्टूडेंस पन बैठा होए कि जे तमारा करता खूब वधारे प्रिपेरेशन करीने आव्या होए तो एड़ पॉइंट ओप टाइम जो तमें तमारों सैशन प्रॉपर रिते प्लान नहीं करेलू होए तो एज टीचर तरीके कदा तमारे ते वकते डिस अपोइन्मेंट प तो प्लानिंग इस वेरी इंपोर्टन्ट के एकल्लाक ना सैशन मां तमें कई प्रकानू प्लानिंग कर्षो टॉपिक के विरिते भणाव तो एड़ पर्फॉर्म ना करी शको तो एड़ प्लानिंग तमें के विरते एग्जिक्यूट कर्षो एपन खूब अगत्यनू होई से एनू तमें प्रॉपर एसेस्मेंट कई रिते करो छो आप्टर टीचिंग देट पर्टिकलर टॉपिक हाव बेस्ट यू कन एवल्यूट एड़ एड़ फॉर्थ इंपोर्टन थिंग इस रिफ्लेक्शन के तमारू सैशन पते आपची विद्यार्थी पोता नी जाते अधरे कई स्कील डेवलोप करी शके जे जे अलसो वेरी इक्वली इंपोर्टन एल्ले आफ चारे चार फेजिस खूब जगत्या ना होई चे आने चारे चार फेजिस नू बैलेंसिंग जे चे डेट आठ ऑब बैलेंसिंग इस नीड़ प्लानिंग एग्जेक्शन असेस्मे असरूम मा वातों पण करता आईये चे लेक्चर पन डिलीवर करिये चे साथे साथे चौक्ती बाड़ वर्क करता होईये चे अने हवे ओरहेड प्रोजेक्टर ओएच पी एलेके जे पावर्पॉइंट प्रेजेंटेशन जे चे एपन वापरता होईये चे यह घणी वखत अने लाइटने नोटए के दरा सम्ग पील होईये चे बौग मेंएखों पेगिजन प्रेजिःशन प्रेजेंटेशन प्रेशन प्रेजेंटेशन. अनग प्रेजेंटेशन पीपन सून प्रेजेड़ क करता होईये चे ph direणτο फुलजव उपरत्षिसेंट गोएवेड होई if you are following traditional teaching method not necessary के तम्हें तमारा दरेक्ट सेशन माँ जे टीचिक मेथड चे टीचिंग मेथड नवीच फॉलो करो यू के अलवेस फॉलो टीचिंग मेथड पन ए खुब ज इंट्रेक्टिव हवी जुई ये तमारा विद्यार्थियों एमा सतत भाग ले तमारा विद्यार्थियों ए प्रोसेस मां सतत एक्टिवली इन्वोल ले तैट इस वरी इंपोर्टन त्यार बाद डेमोस्ट्रेशन मे विद्यार्थियों एक अलग प्रकान नू लर्निंग थाए पड़ेना माटे सतत एमडे पन क्यांक ने क्यांक ये प्रवरुत्ति नो भाग बनू पड़े येले दिस डेमोस्ट्रेशन मेथड लर्निंग बाई डूइंग हूं अम्मेशा मारा क्लास्रूम मां अब दीच प् ये आखी प्रोसेस हूं रोल मॉडलिंग येले के जे रोल प्ले छे ए प्रकारे समझावत तो हूँछू अने एनो माने खूब सारो प्रतिशाद पन मारा क्लास्रूम मां मड़े छे के आम केवाज ये तो ए टौपिक थोड़ों अगरो छे प्रोसेस समझावी थोड़ी हूँ तो एमना माड़े खूब अगत्यानों बनी जतू है अकाउंटनसी मां घणा चैप्टर्स एवा आउता हुए छे के जे चैप्टर्स मां मात्र ने मात्र प्रेक्टिकल सम्स तम बनाओ तो कंसेप्ट एटला क्लियन नधी थता होता पन जो तमे तमारा विध्यार्थि टीचिंग आपड़े करता हो हुए तो आपड़ु जे टीचिंग छे मात्र क्लासरूम पूर्तु मरियाद इतना हो जो जो है I can teach them अकाउंटनसी आलसो ये नो बाई प्लेइंग उन्द प्लेग्राउंड उन ग्राउंड पल लाई जहीने पड़ेमने अकाउंटनसी भणाव प्रकान छे प्रायत्नों आपड़े करिए तो एना अधार से विद्यार्थी नेुक्व मेथाई जे इनी प्लेग्रानी फिलिंग उपी थाई थी ना मगज मा सतत एक अलग प्रकार नी जिग्याशव रुत्ती हो भी जोई है लाइक वेन आई वोज वर्किंग विद निर्मा युनिवर्सिटी निर्मा युनिवर्सिटी मा जा रहे हूं काम करतो तो एट पॉंट अप टाइम आई वोज डिलिंग विद कॉस्टिंग सब तुमें लोगों ग्रूप आप स्टूडेंट्स एक ग्रूप लाइक मेडिकल स्टोर मा जाए एक ग्रूप रेस्टोरंट मा जाए अन्य तियां जाईने लोगों एना ओनर चे एना अकाउंटन चे अनी साथे वात करें कई प्रोड़क्ट मां केटलू रो मटीरियल यूस थ आये चे कई प्रोड़क्ट मां केटला अधर एक्सपेंसिस से ए बद्धू एलोको पोते जाईने एक्स्प्लोर करें अन्य आप्टर एक्स्प्लोरिंग दे विल प्रिपेर वन रिपोर्ट एक रिपोर्ड बनावे औने एलोको फरीपाचा आवे तो एना अधारे एमना जे कंसेप्स चे कॉस्टिंग ना ए घणाखरा क्लियर थाई गया अन्य एवो विद्ध्यार्थी के जे आ प्रोसेस मां नथी इनवल थाओ एक दाच एक कंसेप्ट तेटलो इजीली ना समझी चके एवा पन केटलाक विद्ध्यार्थी है ता केमने एवा तू के आपड़े त् प्रकानों अनुबव लिद्धो छे एज वाईवामा सारू परफॉर्म करी शक्से जे विद्ध्यार्थी नथी गयो एविद्ध्यार्थी वाईवामा क्याक ने क्याक महराजे प्रश्णों असे एनो जवाब नहीं आपी शके एटले खबर पड़ी जेशे एले डिस्कवर के लिद्ध करी ऑफ नौलेज तमे पोतानी जातेज। नौलेज डिसकवर करो छो बैडेवलोपींगा स्पीरिट ओफ इंक्वाईरी सतत्क्ट गईक जानवानी वृत्ती सतत्क इंक्वाईरी गर्वानी जे वृत्ती छे तमारी स्पिरिट छे यना अधारे तमें पोतेज जे आपड़े वाद करता होई चे जेमा सेंस ओफ वीजन नी वाद थती होई चे हमेशा जे पन तमें के विजुलाइस करो चो चे पन तमें जोओ चो एना अधारे पन तमें भणा भी शको अथवा तो भणी शको चे एक्जामपल ऑबजेेक्स लाइक जे लोको आर्कीटेक्ट्र अने प्लानिंग मा भंधता होई चे तो ए लोको न त्याहन अबजेक्स होई चाट्स होए मैप सबाज होए फैनल बोर्ड होए बुलेट बोर्ड है चॉक बोर्ड बोर्ड प्रोजेक्टर ब्रोजेक्टर एडेंगने आउट प्रॉक चॉक अंपने साथे साथे बीजा घणाबता मध्यम हो छे के जेना द्वारा with this you can have a sense of vision you can always develop sense of vision in your students अने एक वस्तु हम्मेशा याद आपड़े यह राखिशू के जेटली पन वस्तु तम्हें प्रॉपर विज्यूलाइज करो छो जेटलू पन तम्हारू जे वीजन छे यह तमने लाबा समय सुधी याद रहती होई छे त्यार बाद ऑडियो एट्स नी जो आपड़े वात करिये तो सेंस ओफ येरिंग गणा बदा अलग अलग टूल्स आपड़े आना माटे वापरता होई एचे क्लास्रूम मां वोईस मोडूलेशन वोईस क्लैरिटी माटे अपड़े घणा बदा माध्या मोनों उप्यों करता होई यह जेंके अत्यार हाल मां तम्हें जोई रहा चो के हू माइक्रोफोन जे छे एनों प्योक करी ने आ लेक्चर डिलीवर करी रहा हो चो तो दिस इस आउडियो एट्स अन्या बनने नो समन वाई जो आपड़े करी है तो आने के वाई आउडियो अन्य विज्यूल एट्स सेंस ओफ वीजन एज विजन एस सेंस ओफ हीरिंग एज टीचर तरीके जो तमें सक्सेस्फूल थवा माकता हो तो विज्यूल अन्य आउडियो बनने नो समन वाई बनने नो जो कॉंबिनेशन होई तो जो तमें तमारों लेक्चर छे एफेक्टिव बनावी शको वेधर इट इस ट्रडिशनल वेधर इट इस मॉडन वेधर इ क्लेरिटी उपी थती होई चे तो देट इस वेरी इंपोर्टन बालक जेर जन में चे तो पहला के बीजा के 30 वर्षे क्या एक कोई प्रकानी स्कूल मा नथी जतो हतो पन तेम चता ए घरना वातावरन ना अधारे घरना सब्यों जे पन कहीं बोले चे ए बोलवाना अधारे ए सामडे चे आने एना अधारे घरनीबदी वस्तो शिकतो होई चे एटले जमें आपने आगण पन कीदू कि आपड़ा सवथी पहला जे टीचर से आपड़ा पैरेंट्स है यह लोकों आपने घरनीबदी वस्तो शिक्वारता होई चे एमने आपड़े घरना विदा आपज सदनों असे तो तमें तमारा स्टूडेंट्स से सारी रिते भणवा माटे मोटिवेट करी शक्सो प्रेणा पूरी पाड़ी शक्सो एलोकों ना मगज मां एक अलग प्रकानों क्लेरिफिकेशन आव से जेपन सब्जेक्ट चे ने वधर सारी रिते तमें एक्स्प्लें करी शक्सो एना मगज मां क्लेरिटी लावी शक्सो जारे गणी वक्त एवु था तू आए छे के विद्यार्थी क्लासरूम मां बैठो होए जो प्रॉपर तमें आ तमामें तमाम संसादनों उप्योग नथी करता तो क्यारेक क्यारेक विद्यार्थी नी जे लिंक होए छे संसादनों उप्योग करो तो हम्मेशा जे एक्ट ऑप क्रैमिंग चे और डिस्करेज करे चे और स्टूडेंट नी अंडेस्टेंडिंग क्याक ने क्याक वदे चे तमारे उँ शब्द बंडोल में अमनत्तम ने किदू के कोईपन सिक्षक होए जरूरी नथी के भाशानों स सिक्षक चे तो झानी भाशा चाहनी होए एक्स नétait अंधारे चे चिंग एड्स जो तमें शाय अतरमारा सभी इस्तेव और अमने नेकिंग उल्रेंडिंग दरेके दरेक पॉइंट कदाच मने यादपन ना रहे अने सरवाड एउँ थाए के आ सैशन माटे बे कल्लाक नी जग्या है मारे चार के पांच के छो कल्लाक पन लेवा पड़े काणके पन ये टैंग लगता संजाद नो तो क्याक नक तमारा पैसानों बचाओ थाई छे आनने जेसoten लिए पड़ाला सारश्ञीатे रीते पांच और चांच और फे नए बचन च्तरद Ф permite क सक़ीए धियु स्टूडेन्स ने रियल टाइम एक्सिंग तो ज्य तमारा विध्यार्थी ने जए कंसेट तम्हें समझाव मागो चो यह वध्यू है दारे सारी रिते समझी शकाए जमके अकाउंटनसी मां घणी वकट हुए उख करतो हूँचू के मारू कोई पड़ टॉपिक मारू कोई पड़ चेप्टर चालू थाए तो हम्मेशा उँँ वार्ता अने वार्ता ना किटला पात्रो विद्यारती सामें साउथी पहला हूँ च काल्पनिक वार्ता ये लोकों ने कऊ अने काल्पनिक वार्ता ना जे पात्रो वह ए पन क्लासरूम मा थी दलौ विद्यारतीयों ना नाम लईने एनी साथे साथे तो त्यां ये लोकों नो जे इंट्रेस से ये लोकों नो जे रस से वखशे काण के डाइरेक्ली ये लोकों चपटनो जए फ्लो छे इनिश्चल फ्लो एक लियर थाए औने जो इनिश्चल फ्लो कलीर थाए तो विध्यर्थी मां ए मोटिवेशन उभू थाए, विद्यार्थियों मा रस उभू थाए, अने एना अधार ये चैप्टर खुब सारी रिते, कंसेप्ट खुब सारी रिते, ये लोको समझी शके. इवेल्यूएशन सिस्टम नी आपड़े वात करिये, मैं बाजू मा एक वस्तु लखे चैप्टर लन्निंग आउटकम्स, आपड़े त्यां हजू पन मोटा भागना इंस्टिटूशन्स मा लन्निंग आउटकम्स नी वात थती न थी, के पर्टिकुलर टॉपिक बन्या पची विद्यार्थीनू आउटकम्स शू असे, विद्यार्थीनू आउटकम्स मात्र माक्षित न थी, सारी माक्षित लेवी, मेडवी एक याएपड न थी, सारी माक्षित नी साथे सारी स्कील्स मेडव्या पची तम्हें प्रेक्टिकल वर्ल्ड मा, ज्यारे व्यावसाइक वर के ताउय एंपोर्टेंघ अ हैं वेलसकेसिवीश का सकता है अहीं इड़ेत लाय और दिया सबसक्राकरी और अद्य beelease किसीश में प्रिक्षिल युकाया आ अब आछे चेंग लसे खेंदेटर करों एटले आपड़े जे माक्स आपता हाईये चे ए, एसेस्मेंट एटले माक्स आपे आप पची ए विशाय मा ए विद्यार थीनू एक प्रोपर एसेस्मेंट करिये चे के एने आ टोपिक वधारे आवड़ेो, आ टोपिक ओचो आवड़ेो, आ टोपिक सावन आवड़ेो, आने एसेस्मेंट ना अधारे एनु एवेल्यूएशन करी ने आपड़ू काम त्यां पूरू नथी थाई जतू माग सापी ने पण एना पछी आवनारा समिस्टर्स माँ आवनारा वर्षों माँ आपड़े एने केविरीते मददरूप थे शक्ये एवेल्यूएशन सिस्टम नो ए पण अनुबहु थाओ एना आधारे एलो कोई शू मेड़ा व्यू एनो आपड़े जो ताग मेड़ा वो होए तो आपने एवेल्यूएशन सिस्टम ना आधारे खबर पड़े चे आने अकोडिंगली एलिमेंट्स अने टाइपस ओप एवेल्यूएशन नी जो वाद करिये तो सामने रिते एग्जामीनेशन ने आपड़े अत्यारे हल मा तमें जो ओके सर्वलक्षी मानवा मा आवे चे के जे विद्यार्थी एग्जामीनेशन मा सारू परफॉर्म करे एज विद्यार्थी मात्र सारो विद्यार्थी के वाए अत्वा तो हंश्यार विद्यार्थी पण हुँ आ बाबत मां संपून रिते असम मत चुँ के मात्र एग्जामिनेशन नहीं पण एनू साइकोलोजिकल इवेल्यूएशन पण थाउँ जोईए एनू फिलोसोफिकल इवेल्यूएशन पण थाउँ जोईए जेमके अकाउंटनसी ना टीचर धरीके हुँ कोई पण भणाऊ छू तो कोई विद्यार थी खूब सारी रिते प्रैक्टिकल संस गणी ने कोई विशय मां 70 आउट ओप 70 लावे छे पण मानों के एनू फिलोसोफिकल बेग्राउंड छे एना वेल्यूस से एनू मोरल जे चे एनी प्रामानिकता छे ए न थी तो ए सारो एकाउंटन नहीं बनी शके आने ए सारो कॉमर्स ग्रेजूएट नहीं बनी शके एनू रिजन छे के ए सारा मांक्स लावे छे होंशियार छे पण क्याकने क्याकने जे नीती छे तो एनू छे फिलोसोफिकल इवेल्यूएशन छे माय संपून पने डिस्कॉलिफाई था चे तो आ त्रोन प्रकान ना इवेलुएशन खूब जरूरी छे आपड़ी सिस्टम मां हाल मां आपड़े जोवा जहिए तो मात्र ने मात्र एक्जामिनेशन नीज वातो थाए छे साइकोलोजिकल इवेलुएशन और फिलोसोफिकल इवेलुएशन हजू पण एटला कंसिडर नथी थाया जे थवा जोई है कदाच पॉलिसीज ना आधारे एज टीचर तरीके आपड़े प्रकानू काम ना करी शकता होए तो पण क्याक थोड़ुक आपड़े आ विशाय उपर फोकस करी ना त्रोणे प्रकान ना इवेलुएशन करवा जोई है और यहनों बेनिफिट आपड़े विद्यार्थी ने पासोन पण करवो जोई मात्र माक्स ना आधारे आपड़े कोई पड़ विद्यार्थी नों इवेलुएशन ना करूँ जोई है अत्यार अपड़े सव जानिये चे के हायर एजुकेशन मा छेला घणा वर्सों थी सीबी सीए से लेके चोईस बेस क्रेडिट सिस्टम नहीं वात थाई चे बेसिकली चोईस बेस क्रेडिट सिस्टम शू चे तो परस्ट अपने यह लखे लू चे के सब्जेक्ट फोर हॉलिस्टिक डेवलोपने ओफ एंडिविज्वेजल सी वट इस ऑपर पड़ुकेशन कोई पंड फिल्ड मा तमें एजुकेशन ले राया हुए यहनों एक अने मात्र एक पर पड़े चे ऊवर्ल डेवलोप्मेंट यह लिए सक डेवलोपमेंट पस ऐह छे के मात रबंधाने मात्र मुख्य वीशयों नForm मुख्य वीशयों साथे साथे एवा तमाम वीशयो ने स्कुरीय तीन देश्ट क्वें और कॉपज काम लागी ऐसे एनूपम पने अनुब्हों मड़े उने मात्र मुख्य विशयो ने इपढ मुख्य विशयो ने साथे ए वा त्माम विशयो के जह एणे ानी Life मा खुबच काम लागी शके चे ऎनों पन एनों भुव मड़े और यह आनुजे ता विशय के बाहर बोदा नी बाहर जाई अने अनों एक हॉलिस्टिक डेवलोपमेंट थाए सीबीसी एस बेजिकली ग्रूप डिशकेशन्स असाइन्मेंट्स क्लास एक्टिविटीज इंटर्नल एग्जामिनेशन आब दी बाबतों पर फोकस करतू है जू पने उपकई शकाए के भारत मां सीबीसी ए इंपलीमेंट क्याँ थाई शकी न थी अन्य ए ज वस्तुने ध्यान मा लइने गवर्मेंटे हल मां जछल्ला एक वर्श मां नुवएजुकेशन पॉलीसी जैख छे ए नुपईजुकेशन पॉलीसी ड्राप्ट करी आन्ने अल्मोस्स एनों ड्राप्ट त्यारे फाइन आला एडवांटेजिस चोईस बेस क्रेडिट सिस्टम ना सूच है तो सवती पहलों एडवांटेज है चे के टीचर सेंट्रिक्ट जे अत्यार सुधीनों एजुकेशन अतू एनों फोकस शिप्ट थाई ने स्टूडेंट सेंट्रिक थाई रव चे वे दीरे-दीरे के विध्यार् इने कई प्रकान्नी सवलतों मड़े ए प्रकान्नी वाद छे स्टूडेंट में अंडर्टेक एस मैनी क्रेडिट्स एस दे केन कोप अप विध्यार्थी एक साथे गणावदा अलग-अलग क्रेडिट कोर्सेस करी शके अने जो कदाच कोई एक सेमिस्टर मां जो फेल थाए एक अथवा तो 2 कोर्स ओं तो आवनारा सिमिस्टर मां पन एक क्रेडिट कोर्स क्या जो एक क्रेडिट कोर्स रिवीट करी शके अगेन बह ओँ उची उनिवर्सेटी जे पीकान्णू इंप्लिमेंटेंटेशन करी शकी छे अबर्छे कोटी ट훈 इमाबिश्या Alors इस जोंद द पेपर्स नी पन वाद करवा मां आवे चे जमके अकाउंटंसी नो विद्यार थी डेटा एनलेटिक्स पन भणी शके फिजिक्स नो विद्यार थी इंग्लिज लेटरेचर पन भणी शके अन्य एनने लगतू कैक इंटर्रिलेशन एस्टाब्लेश करी ने आगण कैक खूब एने प्रमोट करी रही छे मल्टी डीसिल्पिनरी रिसर्च होई ट्रांस डीसिल्पिनरी रिसर्च होई अने अनों मेन परपस एच छे के आवनारा भविश्यमा अलग-अलग फिल्डना लोको एक साथे एक मंच पर आवी ने कई रिते समाज अनेक सारी सोसाइटी करी शके CBCS मेक्स एजुकेशन ब्रॉड एकतम जे कई शकाए के ग्लोबल स्टांडर्ड्स कानके विश्व फलक उपर पन आ प्रकार नी क्यांक वातों थाही रही चे मैं हमनाच कि दू है के फिजिक्स नी साथे एकोनोमिक्स, माइक्रोबायोलोजी नी साथे केमेस्ट्री एन्वायर्मेंट सायंस अवा प्रकार ने आजे अलग-अलग विशयो छे ए विशयो भणीने तमे ए विशयो वच्चे नो समन्वै साधो अने समन्वै साधी ने तमे प्रेक्टिकल वल्ड मां के एक सारा रिसर्च करी शको हमनाज थोड़ा दिवसो पहला अमेरिकानी एक प्राइवेट कंपनी अने एनो ओनर एलन मस्क करी ने जे छे एमने स्पेस शटल मुख लिए विश्वनी या प्यली घटना छे के जेमा आ प्रकारे कोई प्राइवेट कंपनी है कोई गवर्मेंट एजनसी नहीं पन प्राइवेट कंपनी है आ प्रकारनू स्पेस रिसर्च माटे स्पेस शटल मुख्यू तो ए इटला माटे शक्क्य बने चे काण के द्यार प्रमोटिंग रीसर्च और डेवलोपमेंट मूर गणू रीसर्च और डेवलोपमेंट नू प्रमोशन मले चे सी बीसी एस ओफर्स फ्लेक्सिबिलिटी फो अब क्या बहर कोर्स जहां कि यह बैठल विद्यार थी अत्यारे हाल हार्वर्ड बिज्डेश स्कूल ना पर्ण कोर्सेश करी शखें यह बैठल विद्यार थी वांस टू लर्न तो एना माटे जे जूना बेरियर से जे जूना हर्डल से क्याई पन नडे नहीं अने ए पोता नू भणतर खूबत सारी रिते पूरू करी शके अने विशय उनू नू नौलेज मेड़ी ने ए विशय मा आगड़ वधी शके सिgebस सिस्टम नी जो बाद करिये तो कोड़ एमय wichtig इलेक्टिव कॉर्स से इनने बाद ट्रोजेक्ट ने वाद च्छे अने Ability Enhancement Courses नी वाद छे, आपड़े जे पन डिग्रीज अत्यारे लई रहा छे, यहां केटला Courses, Core Courses होए छे, जेमके Bachelor of Commerce मां कोई पन विद्यार्थी होए, तो Bachelor of Commerce ए Advanced Accountancy साथे करी रहो होए विद्यार्थी, तो एकाउंटनसी ना जे पेपर छे, Core Papers छे, साथे साथे जो एनों, सबसीडेरी सबजेक्ट, स्टैस्टिक्स होए, तो एनों, इलेक्टिव जे, कोर्स से, इलेक्टिव सबजेक्ट छे, ए स्टैस्टिक्स से, एवी जरीते, discipline specific इलेक्टिव होए, जेमके Accountancy यहने, स्टैस्टिक्स नी साथे, Economics अने, Management भनी रहो होए, तो एना माटे discipline specific इलेक्टिव से, साथे साथे किटलाक इंस्टिटूशन, किटली कॉलेजी से वी पन छे, जेमा Bachelor डिग्री अने, Master डिग्री वखते, किटलाक डिजर्टेशन अने, Projects तैयार करवाना आवे छे, तियार बात, किटलाक जनरल इलेक्टिव सोए, जेमके, Environmental Science, Environmental Studies, अथवा तो पेरलली, तमें कोई पन लेंग्वेज भनी रहा होई, Spanish, अथवा तो Chinese, French, ये भी कोई पन प्रकार नी, तो CBCS नों सवथी मोटामा मोटो फाइदो ए छे, कि at time विद्ध्यार थी, आमा थी बद्धाज प्रकार ना, कोर्सेस करी शक्ता होई छे, साथे, अने एना अधारे अधारे नी डिग्री पन अवर्ड थाए, आवनारा भविश्यमा कदाच एवु आउशे, कि कदाच बैचलर डिग्री और मास्टर डिग्री ना एवा पन प्रोग्राम से चालू थाए, कि जहना माटे तमारे त्रोण वरस के पांच वरस सुधी राना जोवी पड़े, सामन के दोड़ वरस मां पन पता भी शक्ये, अभी पन प्रकानी व्यवस्ता आवनारा भविश्यमा आई शक्से, अने एनू प्लानिंग त्यारा गवर्मेंट करीज रही छे, त्यार बाद बीजू पन एक बहु अगत्यनों पासू चे नेट ना से ले वसमां आप आसू पन फोर चेंजिस इन पेडागोजिकल मैथड्स आवनारा समय मां अत्यारे जो हाल मां आपड़े वात करीए तो इट इस ऑल्मोस इंपॉसिबल के आपड़े क्लासरूम मां जाईने ट्रेडिशनल एक्जामीनेशन सिस्टम थी एक्जाम आप ये तो अत्यारे हाल मां घुनिब अत्याना समय निये एक जरूरिया चे के विध्यार्थी पोते आप्रकानू कई कंप्यूटर बेस्टेस्टिंग थी पन वोतानू इवैल्यूएशन करावी शके वाटार था बेनिफिट्स मोर फ्रिक्वन टेस्टिंग अपोर्चुनिटीज तमें गमे त्यारे गमे ते समय टेस्टिंग करी शको एक्जाम लई शको रिजल्ट्स तमने खुबा जडब थी मली जता होई चे सामनी रिते जे साउथी महत्वनों बेनिफिट चे के विध्य जो इंटरनेट कनेक्टिविटी होई डिवाइस कनेक्टिविटी होई तो अंतरियाड विस्तार मां 500-600 किलोमेटर दूर अथवा तो 5000-10,000 किलोमेटर दूर बैसीने पन विध्यार्थी पोतानी परिक्षा आपी शके जेना थी समय अने नाणा अने शक्ती नो पन बचाव अने लोजिस्टिक नी जी अवेलेबिलेटी कदाच न थी गणी वखत गणी वखत कोई कॉलेज अथवा तो कोई युनिवर्सेटी पासे ए प्रकाननू वातावरा न अथवा तो ए प्रकाननू इंफ्रास्ट्रक्चर न थीवातू तो एना माटे आ खुब आशिर्वाद अच्छे के घरे बैसी ने ज विद्यार्थी पोथानी एक्जाम आपे अने पोथानू टेस्टिंग जे चे चे स्टडी रिलेटेड एक अरावी शके प्रकाननी टेस्ट सामने रिते CBT एन्वार्मेंट मा लेवाती होए चे नमबर वन लीनियर टेस्ट और नमबर टू अड़क्टिव टेस्ट लीनियर टेस्ट नी जो अबड़े बात करिये तो इस इन्वाल्स फुल लेंठ ग्जामिनेशन इन वीच कंप्विटर सेलेक्स अडिफरेंट ग्वेस्टेंस फोर इंडिविजूल विदाल थी नू पर्फॉर्मेंद सलेवल वेवल कंसेडर करया वगर कंप्विटर नी कंप्विटर नोजे प्रोग्रामिंग होय अन्य अलग-अलग प्रका से यहने केवाई चे अडेप्टिव टेस्ट, here the computer selects the range of questions based on the individual performance level, तो मैं घणी वक्त जोई वशे के अमुक प्रकानी exams, आईलेट्स चे, जी आरी छे, आपरकानी जे exams से ए मोटा भागे घणा वर्षोधी computer based लेवाई चे, तो एमां एवु होए के शरुवातना 10 प्रश्णों तमें आपो, 10 प्रश्णों ना जवाब आपो, अने 10 प्रश्णों जो अगरा होए, तो 11 माथी लेईने 20 मों जे प्रश खुब सारू चे, तो एना अधार है अनु जे आगर नू टेस्टिंग छे ठोडुक अगरू बनावी शकाए, अथो पहला थी लेईने 10 मां क्वेश्ण मां पर्फोर्मन्स थोडुक डल होए, तो 11 माधी लेईने 20 मां क्वेश्ण्स ए प्रकार आउता होए चे, इस क्वेश चे, एमा अलग-अलग क्वेश्ण होए चे, डिफरेंट क्वेश्ण्स होए चे, इंडिविविज्वाल्स माटे ना एलोकोनू विद्यार्थी नू पर्फोर्मन्स लेवल केरे पन कंसिडर करवा मां नथी आउतू, जर बीजी प्रकार नी टेस्ट मां पर्फोर्मन्स ले चे, आपड़ा सवनों हक चे, देशना नागरिक तरीके, एवी सव प्रतम वात महात्मा घांधी जीए करीती, जर फादर ओफ नेशन लेके राष्ट पीता चे, लन्निंग टू टेक प्लेस इन नेचर एंड फ्रॉम नेचर, भणतर हम्मेशा कुद्रत तरप थी आने कुद चिन्तक थे गया, एमने इंटीग्रल एजुकेशन उपर वात करी, कि तमामे तमाम सेक्टर्स ने इंटीग्रेट करी ने अपड़े एजुकेशन आपी शक्किये, फोकस अन स्पिरिच्वल आस्पेक्स ऑप इंडियन फिलोसोफी, भारत ना जे स्पिरिच्वल आस्पेक्स चे एना उपर तमें फोकस करो, जैंके इंडियन मैनेजमेंट सिस्टम नी आपड़े वात करी, तो महाँ भारत आने रामायन मां थी, तमें खूब सारू मैनेजमेंट, तमें खूब सारू बद्धीच प्रकानू सिक्षन लाई शको छो, ओके, तो तो दिस अगेन वेरी इं आस्पेक्ट जैनी वात डॉक्टर सर्वपली राधा कृष्ण ने करी ती, जैन जे कृष्णा मूर्ती करी ने खूब मोटा तत्व चिंतक थे गया, एमने एजुकेशन तू टू ट्रांस्फोर्म यूमन माइंड मानसना मगज ने किवी ते अपड़े पॉजिटिव डाइ दियार्थी ने एक अलग प्रकानों अनुभव प्रोवाइड करी ने भणतर आपी शक्किये, सेल्फ एजुकेशन थ्रू डेवलोपमेंट ऑफ इंडिविज्यालिटी, तो व्यक्ति पोता नी जाते ज पोता नी जे इंडिविज्यालिटी चे एना अधारे, पोतानों सेल् मॉन्टे सरी करी ने करी एना अधारे जो तमने वधाने ख्याल होए तो मॉन्टे सरी ना कोर्सिस पन समगर भारत मा चाले छे देयार पची किंडर्गार्डन और फ्रोबेल नामना एक तत्म चिन तक छे मने सेल्फ एक्टिविटी क्रियेटीव ने सोशल कोपरेशन ने फो कुद्रत ना केटलाक जे एलिमेंट से एना थक्की पन आपड़े घणू बदू शीखी शक्ये घणू बदू समझी शक्ये एनी वात रोजियेव नामना एक तत्वच इंतक के करी एना खूब साचू पन छे कि आपड़ी आसपास गणा बदा एवात नेचर ना ओबजेक्स से नेचर ना एलिमेंट से के जहना अधार आपड़े टीचिंग लई शक्ये चे अने जहना आधार आपड़े सतत कईक नेके बणी पन शक्ये चे एंडियन फिलोसॉफी मां तो एक एवो कंसेप्ट पन चे के ज्ञान जेपन दिशा मां थी आउतू है ए दिशा मां सेप्ट कौने आपया था एने लगती थोड़ी डीटेल से जे पन कदा च्यारेक पूछाती होए चे किटलीक इंपोर्टन डेट्स छे एनी चर्च आपड़े अत्यारे नथी करता बिकोज ये तमने गूगल पर पन अवेलेबल छे आने हवे आपड़े खास जो ये चे लास फेज आप दिस पर्टिकुलर लेक्चर के जमा किटला का अत्यारना हालना संजों को ने ध्यानमा राखी ने किटला केवा वेप पॉर्टल्स अने जे मैसीव ओपन ओन-लाइन कोर्स नी अत्यारे वाद थाई चे जने मूख केवा महावे चे अने एक खूब अत्यारे सब्लोप थाई रहेली आ एक टीचिंग अन लर्निंग नी प्रोसेस है भारत नी आपड़े वाद करिये तो स्वयम करीने एमेच आरडी नूँ एक पॉटल छे स्वयम बेजीकली हिंदी एक्रोनिम अधेट स्टैंड्स पोर स्टडी वेप्स ऑप एक्टिव लर्निंग फोर यंग ऐस्पायरिंग माइड्स भारत मां अत्यारे जेटला पंड यंग ऐस्पायरिंग माइड्स से जो कईपन प्रकाननों टॉपिक कईपन प्रकानना वीशव सिखवा होई यहना माटे नूँ आ एक पॉटल उभू करवा अविव छे जे इंडियन मूक सिस्टम एलेके मै इनिशिएटिव जहें ए महर्ड एडले मिनिस्टी आप हुमन रिसोर्स देवलोप्मेंट गवर्ड मेंट अफ इंडिया अंडर द इनिशिएटिव अप डिजिटल इंडिया तो गिव अ कोडिनेट इड आप स्टेज और फ्री एंट्री तो वेप कोर्सें और कवरिंग अल ए प्रोफेशनल एजूकेशन आ तमामें तमाम प्रकार्ना कोर्सिस डेवलोप करवा मां आवी रहा छे अने इट इस अल्रेडी अवेलेबल जो जामें गूगल उपर स्वयम लक्षो तो तमने एनी ओफिशिल विबसाइट मढशे अने इमां तमें घणाब दा कोर्सिस जोई एवीच रिते स्वयम प्रभा करीने एक बीजो इनीशेटिव चे अगेन MHRDA आ इनीशेटिव चालू करेवातों बाई कीपिंग अन बाई प्रुवाइडिंग 32 हाई कॉलिटी एजुकेशनल चैनल्स त्रू डीटी एजुकेशनल चैनल्स त्रू डाइरेक्ट टू होम तम इसकल्लाक साथ दिवस अलग-अलग चैनल उपर तमें अलग-अलग विशायो भणी शको चो एमां एग्रिकल्चर, मेडिकल, एंजिनरिंग, मैनेजमेंट, कॉमर्स, आर्ट्स, हुमानिटीज तमामें तमाम प्रकाना विशायो आ चैनल उपर जे देशना एक्सपर्ट प् प्रकॉर्ड प्रकॉर्स अविलेबल चैनल आँ ने लगता जेतला पान रिसोर्से ये बद्धा तमने तियां अविलेबल चैनल अद धिस प्राइमरी अली एम्ड एट मेंग एक्र्वालिटी लर्निंग रसोर्से अक्सेसेबल टू रिमोट एरिया अंतरियाड विशारोमा जे विद्यार्थियों रहे छे ए विद्यार्थियों आम अध्यम थी मात्र और मात्र इंटरनेट नी मदत थी कोईपण प्रकानना विश्यों भणी शके ए प्रकाननो प्रब्र जे एक इनिशेटिव चे एमेचरदी नो स्वयम प्रभा अने डीटीए चैनल जे हाल मा चे जेट एक डेडिकेटेड सेटिलाइट लॉँच खरवा मां आवे हो अना माटे ब्रोड कास्टिंग माटे जीट 15 सेटिलाइट टू प्रोग्राम औल टेलीकास्टृस् यले क्या एं पॉपण प्रोग्राम ना ब्रोड कास्टींग मां ठोडू पं इंतर्एप्षन ना आवे एना माटेनों इनिशियेटिव छे, खुबज वेलकम धायलों इनिशियेटिव स्वयम और स्वयम प्रभा बनने, त्यार बाद मुक नी आपड़े वात करी, के मुक बेजिकली शू छे, तो मुक बेजिकली मैसिव ओपन ओनलाइन कोर्स, तमें इंटरनेट ना माधियम थी, कोई पड़ विशय उपर सांबड़ी शको, वर्ड लेवल उपर वात करिये, तो 2008 मा एनी शरुआत था ही, पड़ बार थी, लर्निंग टूल तरीके एने बहुँझ मैसिव जे केवाई के एक्सेप्टन्स मल्यू, ले 2008 थी शरुआत था ही, पड़ बार थी, एने एक अलग प्रकानों मोमेंटम पकड़ी, एक स्पीड पकड़ी, आने हाल मा तुमें जो तो घणा बता फॉरम से, घणा बता एवा इंटरेक्टिव प्लेटफॉरम से, के जियां एक साथे स्टूडेंट, प्रोफेसर्स, टीचिंग आसिस्टन्स, बद्धाज आ प्रकान ना कोर्स, आ प्रकाननों मटीरियल, आ प्रकानना वीडियो लेक्चरस नों बेनिफिट लई रहा होई चे, आथी 10-12 वरस पहला जहरे अमेलोको स्कूल एजुकेशन मा ता, ते वखते आ प्रकाननी कोई व्यवस्था नाती, पन आजनों जे विद्ध्यार थी चे, एने आ प्रकाननों एक अलग प्रकाननों वातावरण मड़े चे के जेना काराने ए पोतानों अभियास घरे बेठा बेठा पन खुब सारीरते पूरो करी शके, किटला केवा प्लेटफर्म से इंडिया मा पन चे अने अब्रोड मा पन चे, इंडिया मा जो वात करिये तो IIT द्वारा अने IISC द वारा आ प्रकानना ओनलाइन कोर्स एकदम फ्री ओप कोर्स्ट वित नो रजिस्ट्रेशन प्रोड करवा मा आवे चे अने ए इनिशियेटिव नाम चे NPDEL इंडिया सर्च करशो यू विल गेट त्यार बाद वीज आईक्यू इंडिया अने US मा आ प्रकानना कोर्स प्रोड क जे स्कील ओरीएंटेट्स एक NH о्रिएंटेट्स पूंचाई कई प्रकार ना multiple choice questions पूछाता होए चे मात्र 10-15 मिनिट मा आतनू अपड़ू session आपड़े पूरू करीशू पन मरी एक वी feeling चे के तमें आजे पन कई भणे आजे आजना session मा एहने लगता प्रश्णों पन तमें नेटना जो तो तमने थोड़ो ख्याला होए यह पहलो प्रश्ण स्क्रीन उपर ए छे के which of the following is our basic paradigms in classroom teaching एले classroom teaching मा जे सौथी पायानी बाबतों जे छे एमा कई-कई बाबतों नों समावेश करवा मावे छे तो option A चे learning, option B चे instructional, option C बोथ A और B और D, none of the above C आ ठाइप ना जे questions से ए तमें बैरीते solve करी शको क्या तो तमें कोई एक जिग्याए वाचे लू होए एना अधारे अथवा तो teaching नों तमें पोते अनुभो करे लो होए तमें एज टीचर तरीके हमेशा जारे पन क्लासरूम मा हो छो तो तमारो teaching aptitude कई प्रकानों छे एना अधारे आना जे 5 questions नेट मा पूछाता होए जे ए तमें solve करी शको अधारे पन तमें विचारी ने थोड़ूक लॉजिक ना अधारे आ टाइप ना question क्रेक करी शको यह तमें जो ही सको चो के answer जे चे ए बोल्ड करे लो चे बोथ ए औने बी तो जहरे पन तमें टीचिंग करो चो तो बेजिक पेराडीम जे चे चे क्लासरूम टीचिंग नाई सुच हे तो एक तो इस्टो इस्टोनिम्पार्ट सम लर्णिंग और नंबर टू इस्टोनिफिक ऊल्वेज हॉष्पट सम in Gefühl तमें जरे पन्टमें लेक्चर डीलीवर करो चो तो उने नावलेज नी साते-साते कर सो पंढा हो । मैं अ आपो सओ इल्टए नों सरस्पव और से C, बोथ A and B. Question number 2 जे छे, एछे, the prime requirement to become a good teacher is to have, जो तमारे सारा सिक्षक बनूँ है तो एना माटे नीचे प्रकार्नी requirement, number 1, genuine interest in teaching, number 2, knowledge about controlling students, number 3, subject knowledge and D, good expression, जो चारे-चार options तमें कदा जोशो, तो यू विल फील के आचारे-चार options आम जोआ जीए तो साचा छे, it means के like answer आभी शके, पण एउ तो बने नहीं के आचारे-चार options साचा होई शके, अथवा तो आचारे-चार options साचा छे, पण question तमारो ए प्रकारे छे, के what is the prime requirement, यह आशब्द उपर खास भार मुख जो, प्राइम, इटले के primary requirement to become a good teacher, तो भले तमारो इंट्रेस्ट टीचिंग मां गमेत इटलो होई, भले तमें classroom मां students सारी रिते, कोईपन प्रकानी रीत थी, कोईपन प्रकानी धमकी थी, अथवा तो कोईपन प्रकानी धमकी थी, अथ जे expression रीच छे, तमारी express करवानी रीच छे खूब सारी होई, परन्तु जहां सुधी तमारा content मां पावर नहीं होई, जहां सुधी तमारो subject knowledge नहीं होई, तिहां सुधी आ त्रोणे वस्तु ओ, एटली effective थी नथी, एटले, what is the prime requirement to become a good teacher, is to have a good subject knowledge, जो तमारो content सारू असे, तो तमें तमारा students ने, तमारा knowledge थी, control पन करी शक्सो, तमारा students ने, तमें interest पन क्रियेट करावी शक्सो, अने over a period of time, जे तमारो expression छे, जे तमारी expression feeling छे, एनने पन तमें इंप्रू करी शक्सो, एले, this is very important, कि आप्रकार ना questions होई, तो तमारे हम्मेशा ए विचार्गू, कि कौन वगर teaching अधूरू छे, तो subject knowledge वगर teaching अधूरू छे, त्यार बाद, त्री जो question हो छे, अब 10 questions ए प्रकार ना छे, कि जे क्याक ने, क्याक ने तत्वातों सलेट नी exam मां पूछाएला होई, आपने त्यारे ए जोई रहाए छे, कि आ exam मां जे आ प्रकार ना question आवता होई छे, यहने तमें क्रेक करती वखते, तमारा मगज मां कई प्रकार नों एनालेसिस चालू हो जोई है, उन तमने अगेन कोचू के, आउट आप 10 डिफरेंट एरियाज और पेपर वन, पेपर वन ना जे 10 एरिया चे, हमां थी teaching aptitude, एक कमपेरेटिवली घणों easy कई शकाए, अने घ प्रकार नों एरिया चे, आमां तमारों प्रहतने यह हो जोई है, कि 5-5 questions, with your experience, with your reading, related to teaching, 5-5 questions तमारा साचा पढ़वा जोई है, जे ती करीने 10 marks तमारा यहां प्रोपर रीते तमें स्कोर करी शको, तो यह उचे के, what is the use of textbook in a class, number 1, to achieve learning objectives, number 2, to delimit what is to be taught, number 3, to explain ideas and concepts, आने number 4, set new standards, मैं अमना तमने वाद करी के, कोई पन सेशन नों planning जारे तमें करी रहा होई, तो यह सेशन ना जे learning objectives से, learning outcomes से, यह अच्छीव थया के नहीं, यह सेशन पछी, यह analysis को भगत यहनू होई चे, textbook नों उपयोग आपड़े इतला माटे च करता होई यह चे, कि जेती करी ने कया सेशन मां करो topic केटलो और केवो भणा वो, यह तमने खबर पढ़े, इतला माटे आपड़े textbook नों उपयोग करता होई यह चे, यह चारे-चार option, अगेन तमने identical लागशे, यह उन लागशे के, चारे-चार options आचा चे, पण what is the main use of textbook to achieve learning outcomes, learning outcomes तमें अचीव करो, यह main objective चे, त्यार बाद, नमबर 4, blackboard in which group category of teaching aids, तो blackboard नीचे ना जे options आपेला चे माँ थी, कई केटेगरी माँ आवे चे, आपड़े सव जानिये चे, के देरार 3, नमबर A, audio, नमबर B, visual, नमबर C, audio visual, और D, none of the above, तो आपड़े कई शक्किये के blackboard चे छे, ए विज्यूल एड से के जैना उपर आपड़े कई पन लखी शू, तो आपड़े विद्यार थी चे, आपड़े स्टूडन चे, ए जो ही शक्से, एटला माटे एने कई शक्किये, आने एने audio पन कई शक्किये, काण के अवे तो एटला टेक्नोलोजीकली साउंड, स्मार्ट बोर्ड सावे चे, जेमाँ तमें विडियो पन परफॉर्म करी शको, जेमाँ तमें कई लखी पन शको, तो smartboard जे चे, ए audio visual बनने के वाए, तो in that case, blackboard नी जेगिया स्मार्ट बोर्ड होई, तो तमारों आंसर आव से audio visual, पन त्यारे खाली blackboard छे, तो तमारों आंसर आवे visual, त्यार बाद, number 5, अवा किटला questions पन होई शक्के, के education is the manifestation of perfection already in man was stated by, अवे आब दी प्रकाना जे questions से, ये तमने क्यारे खबर पड़े, जे एजुकेशन रिलेटेड मोटा मोटा जे तत्व चिंता को धाई गया, मोटा मोटा जे ग्ण्यानी अत्वा तो महा ग्ण्यानी वेक्तियों धाई गया, ए वेक्तियों education विशे शू मानता था, अत्वा तो एमने एमनी लाइप मा शू प्रूव करिऊ, एने लगता जे statement होई, एने रिलेटेड, पन आ प्रकार ना अलग-अलग वेक्तियों ने वाच्या होई, एले, as an educator, as an academician होई, उस पस्ट पने मानूँ छू, कि जेटला पन सारा सिक्षा को हता, अत्वा तो जेटला पन सारा सिक्षा को छे, एने सतत तमे वाचो, एने सतत तमे अब्जव करो, तो आज ए statement छे, ए स्वामी विवेकानन दे आपिऊतू, आपने साउ जानियेचे, ए खुब मोटा तत्व चिंतक अने विद्यार्थी अने सिक्षकों माटे आदर्श कई शकाए एवा वेक्ति, अने एवा एक महापुरुष स्वामी विवेकानन के जेमना स्टेटमेंट आपिऊ अतू, तो आ टाइप एजुकेसनल प्लानिंग फीनिटरेशन. तो आ एक इसे इसे आपन महापन भ चांख स्थाह एंश हं धायाग कृत फर्पस स्थाह घूकेसनल प्लानिंग फन एडमिनिटरेशन. तो अने नामच है प्लानिंग प्लानिंग फन एजुकेस्क्यार्य उप्टेस्ट अर 돌, चाह अब दिस पर्टिक्लर इंस्टिटूशन इस्टू प्लान एड्मिन्स्टर्ड एड्मिन्स्टर्ड एड्यूकेशन अक्रोस इंडिया जे सी ओप्षन चे एड्यूकेशनल प्लानिंग ये आउश है त्यार बाद नमबर सेवन वेन चिल्डरन बिकम मिश्चीवियस एंड डिस ओबिडियंट इन दे क्लास्रूम दे टीचर शूड एग्जामिन जारे पन कोई बाड़ाक बहुत तोफानी अथवा तो तमारी आगनानू प्लानन क्लास्रूम मन ना करतो है तो तम्हें कई प्रका एंड अधर एट्रेक्शन इन दी स्कूल तो अगेन चारे चार ओप्षन तमने एवा लागशे के जे साचा जिवाज देखाए छे पन मोस प्रोबेबल आंसर तमारो जे छे के करो हावे के टीचिंग मैथर्ड तम्हें कई मैथर्टी विद्ध्यार्ती ने बनाओ छो ए तम झालते पतार सेलफ अनलाइस करो मने जे तमारू सब्जेक्ट नौलेजच छे में तमें सेलफ ऐनलाइस करो तो एना द्वारा तमने खबर पड़े किह इवा के टलाही विद्ध्यार्तियों मा बैठा छे जेने तमयाक प्रतियानी अपेक्षाओ छे यहने तम्हें फूल्फिल नथी करी रहा यूनों मानस तो एक सोभाव छे के आपड़े कई पन कोई पन कारिय करता हुए जो एक कारिय मां सामेवाडा वेक्ति नो अपने सपोर्ट ना मड़े तो हम्मेशा आपड़े एक मानस सोभाव छे के आपड़े पोदय ँवधारी साथ रिधे कई रिति इंपरूक्थ थही शक्किये mag आपड़े प्वूति वधारी साथ रिति-एफेक्टिव बनी शक्किये एजो एनलिसिस आपड़े करिये तो ग्रेजुवली एज टिचर तरीके आपड़े ले परस्टमेटि रिजेय वक्त यानी सापना कया वर्ष मा थाई आं memory based question छे तम्हें क्या वाचे लू है तो तमने याद आवे 1961, 1962, 1963, 1964 तो आमा मात्र ने मात्र तमारी memory नू टेस्टिंग थाई चे आमा क्या है कोई aptitude नू टेस्टिंग थतू नथी पन आ टाइप नो पन question होई छे के जेती करी ने खबर पड़े के अलग-अलग bodies ने भीशे तम्हें वाचे लू चे यानो रोल सू छे ये पन तमने खबर पड़े ले ओगनी सोने एकसर्ट मा येनी स्थापना करवा मा आवी थी त्यार बाद नाइन नंबर नो question छे in teaching if nothing has been learned nothing has been you know आएक kind of phrase चे kind of idiom से के जो teaching मा कईपण learn नथी थयू तो येनो मतलब कईपण भणावा मा आवी नथी एटले एक phrase जे तमारे पूरू करवानों चे के in teaching if nothing has been learned जो कईपण भणी ना शक्यू है तो येनो मतलब कईपण भणावा मा आवी नथी कोई पड़ वेक्ति त्यारे जशिक से जारे तमें के एक भणाव शो येले teaching अने learning ये बनने एक साथे बोलाई चे येले जो option मा A option छे taught, B option छे studied, C option छे examined, D option छे assigned तो येमा clear cut straight away तमारों आंसर सो आवे taught taught again this is a very important very philosophical statement even तमारे एज टीचर तरीके पड़ याद राखू जोई है के जो if nothing has been learned तो येनों मतलब ये हो थाए के nothing has been taught in your classroom तमें बढ़ायों नथी एटला माटे लोकों भणी शक्या नथी ये हूँ नथी के लोको भणी नथी शक्या अथवा तो लोको परिक्षा नथी पास करी शक्या अथवा तो लोकों ने जे काम सौप्पा मावियू तो ये मने नथी करियू अगें एज टीचर तरीके तमें जहरे पन स्टूडेंट ने मोटिवेट कर शो इंस्पायर कर शो तो अने मात्र तोज ये भण शे अदर्वाइज ये भणवानों रस नहीं उत्पन थाए 10. When a student can no longer recall material, he had learned some time back. One can assume that. You know, आँ बेज ये मुक्यला चे ए फिलोसॉफिकल स्टेटमेंट से Number A. He had never learned it. Number B. He refreshed it. C. It was lost as a result of interference of subsequent learnings. And D. The neural connections involved faded as a result of de-use. तो आँ एक फिलोसॉफिकल टाइपना question से, आ टाइपनी pattern ना question पुछाता होई जे. पन आ जी type ना question से येमा तुमारे मात्राणे मात्रा पोठा नो ज तर्क यूज करवो पडे पोठानी जे philosophy होए, पोठानी जे ideology होए येनो ज उप्योग करवो पडे. त्यार बाद अग्यार नंबनों क्वेश्टन छे विच प्व दौलविग इस लिस्ट एक्षेप्टेबल लन्निंग अमा थी नीचे ना माती सौथी लिस्ट एक्षेप्टेबल लनिंग का उचय न। अबर एक बीद ग्वायर विधाउट इन्टन न। बी अकर to the individual on a d take place without operation of movies or and goals you know so again this is also quite a philosophical question के जहे तमारे पोता नो जे लॉजिक चे पोता नो जे तर्क चे नो उप्योग करी ने क्रेक कर वो पड़े तियार बाद बार नंबर नो जे क्वेशन चे विच फॉलोइंग वुड लीस्ट quality as an essential aspect of the process of learning तो A adequate readiness B response to stimulation C insight into means and relationship and D the reinforcement reinforcement of response okay see a type ना जे questions होई चे एनने तमारे खूब ध्यान थी वाजवा पड़े खूब ध्यान थी समझवा पड़े कारण के अनी जे language छे ए language क्याक ने क्याक थोड़ी अगरी कई शकाए ए प्रकान नी होई चे इटले तमारे एक तो questions प्रॉपर रीते वाजवा पड़े औने questions वाजवा पची एनने खूब सारी रीते समझवानों पण प्रायतन करवो पड़े औने आ प्रोसेस में तमने आचे हिए जीटली रिवाइस कानेवा याज अनुभाह के हिझे पल्ली तमारे मगजम क्लिक थाश ए इटली तमारे मगजम्ली कलियर त्यार बाद half a í फिन्मों क्वेश निर्चें जीशुड हृत और वर्क in टांस ऑप नबरे शि against allA systematic drill ले थी the mastery of subject matter c hearing lessons recited d child growth and development c what is the main purpose of our teaching सवथी मेन जे आपटुँ टीचिंग नो परपस से येशू चे के holistic development of child जे student चे एनू समगर development नो ग्रोथ थाय ए प्रकानू चे लो उपना त्रोण option नहीं आवे जवाब मा दी नामनू चोथो option आवश है त्यार बाद अगेन एज प्रकानना केटला क्वेश्चन सहीं मुकेला चे बीजा अनेक बीजा जे questions आवे चे ए आ टाइप ना होई चे अधरमा नंबन नो जे question चे के आरेंड अरेंज फॉल्विंग एक्तिविटी केकरव। टोममा ये आरेंज करवा नी चे टोटल अछ ऑफिविटी जा पर लिज्य रिरांड अनलिस पुर्क धाव क्वाटरर प्र्रेंटेशन अनेडी प्रिजयों आने इंप्रुरोप्य्टिविकेशन लेयं करवारी presentation of material and modification and improvement तो आने तमारे प्रोपर फ्लो मा अरेंच करवानी छे आ टाइपनो एक क्वेश्चन हम्मेशा नेट ना पेपर मां teaching aptitude नो हशे हशे ने हशे जब एटले साथी पेला तमें चारे-चार जे activity आपे ली छे यहां ती तमारे विचारू पड़े के साथी पेला आपड़ प्रेजेंट करिए त्यार बाद जे पन काम थाओ चे एनू एनलिसिस करिए अने लास्ट मा जे पन आपने इन्टरेक्शन करिऊ एनू इनू मोडिफिकेशन आने next session जहरे पन आवे त्यारे ने कही रीते वधार सारी रीते इंप्रूव करी शक्किए जिमके आधनू अत्या करिश के आज एपन काम आदनू बैकल लाकनू थयू एमा क्या-क्या मरी पोतानी खामियो रही गई आने त्यार बाद हवे पची जारे मारे टीचिंग एप्टीटूड फरीवार कोई विद्यार्थियूने भणावानू आवे तो एमा कई-कई प्रकार ना मोडिफिकेशन सिक्वन्स याओ शे। छे एलेया सिक्वन्स रिलेटेडेड जे एक खास हाता होई छे आने त्यार बाद आं प्रकाननू जे मैच करवानू जे आवे छे जे ये प्रकानना questions आवता होई छे अगेन एक स्वियुजिट चॅधेक रोट र में थे फाकी ंशिंपकर%, विवी होदा फ़ॉटर对ी पापीजार्स के समारिव्यड़ टेचिंगें फॉनुघूफ सबने ही लास्टॉ तो बीमा कई उप्षण साचु आवे तो बीमा केके आ उप्षण साचु आवे के गणी वख़त एउ बने चे के नेट सलेट मा ओप्षण्स क्यारे कोईक वख़त खोटा पंड फ्रेम थायला होए छे उके लिए आखास विध्यार थी जाते समझवानु होए जाते नक्की था ये आंसर according to paper ए आंसर आप्पामा आवेलो आतो कि जेमा ए नी सामें option 1 जे 6 साचू बी नी सामें पन option 2 जे 6 साचू अने C नी सामें option 3 जे 6 साचू पन खरेखर आपड़े जो जोई ये तो self study नी वात जे करी आती है साचू option जे छे ए आउशे बी एले आ टाइप ना पन questions पूछाता होई छे अगें teaching aptitude नी आखे जो आपड़े समगर चर्चा करिये और समगर वात करिये तो teaching aptitude मां जे खास अगत्यनी वात छे ए ए छे के as a teacher तरीके तमें successful teacher जो बनवा माकता होए तमारी rich students नी वधारे थवी जुए तो ए मात्र अने मात्र त्यारेट थाए जहरे तमारो attitude अने तमारो जे aptitude छे ए खुब ज पॉजिटिव होए तो एने लगती तमाम बाबतो निया आज ए पर्टिकुलर एरिया छे ए पर्टिकुलर एरिया मां वात करवा मां आवे छे अगें बैकल्लाक के सवाबेकल्लाक ना सेशन मां कोई पन टॉपिक आपड़े पूरी रीते संपूर रीते नहीं करी शक्ये पन आज बैके सवाबेकल्लाक ना सेशन नो मुख्य उद्देश मात्र ने मात्र एटलो छे कियाक ने क्याक जे पन एक्सपर्ट अध्यापको छे ए अध्यापको आटोपिक तमने जहरे पन प्रेजेंट करता होए बैकल्लाक मां अने जे पन प्रकारनी चर्चा एमना पोताना अनुभव तमारी समक सरजू करता होए तो एना अधारे तमें पोते कैक मोटिवेशन लो अने ए मोटिवेशन ना अधारे ए बैकल्लाक ना सेशन ना अधारे तमें आ टोपिक उपर आ एडिया उपर वधारे ने वधारे वाचो आने ए व कोई पण सिख्षक माटे खुबज इंपॉसिबल अशक्य केवाती बावच छे पण तैम छता कोई टीचर एटलू तो करी शके मैं तमने अगण पण एक वात करी के टीचिंग ना त्रोण लेवल छे के पहलू लेवल छे मेमरी बीजू लेवल छे अंडरस्टेंडिंग अने रिफ्लेक्षन एत्रोणे नी साथे वात करी एक आजना सेशन मां तमने कदाच बद्धी वस्तों याद नहीं रही होए आजना सेशन मां कदाच बद्धी वस्तों समझाई नहीं होए पर विशय उपपर विचारता जरूर थया हशो युँ मारी स्परस्ट पॉणे मांता चे युँ बेलीब चे आधना लेक्चर पची अने युँ मारी एक लागणी चे क्या आधना सैशन पची तमने एटलिस ट्रीचिंग एपटीटूड मा बे के पांट टका खबर पड़ी यहां आने बे पांट टका जे खबर पड़ी एक शरुआतनो जे इगनेशन कई शका है एक शरुआतनो जे क्याँ आएक पांच क्वेश्चन के रिते क्रेक्ट करवा पांच मांधी 5 बांच questions केवी रिते तमारा साचा पड़े आने 10 मार्क तमारा teaching aptitude मा केवी रिते तम्हें लावी शको एनी संपून एटले संपून जे जवाबदारी चे अत्वा तो ए संपून रिते तमारा उपर आधारी चे अगेन सेशन मा सौथी बेस्ट माटीरियल आप पानो प्रायतन करें चे पन तेम चेता कोई पन खामी अत्वा तो शती रही गई होए तो तो धर इस ओल्वेज स्कोप फोर इंप्रूव्मेंट हजू अधार इंप्रूव्मेंट लावा नो प्रायतन एज़ टीचर तरी के हूं करतो होचू करतो रहिश थैंक यू बेरी मच अगेन कुद्कू बावार तनिवाद अधार्ट भाई नमस्कार सर नमस्ते टीचिंग एप्टेटिव लूपार तमें खुब सुंदर रस्प्रांत मैधी बीपीडी द्वारा वुबज स्वरार बासा मा विद्ध्यार्जोने सम्झाई सका एवरी ते उदारान द्वारा तमें आपी बाकी ना लेक्चर माठे प अधार आपनी आए आत्रा लगभग्डे महीना सुधी चालवानी छे तो आ तबक के श्री गोविन्गुरु उनिवसेटी ना डिपार्टमेंट अप कोमर्स ना वडा तरीके और ओनलाइं कोर्स ना कोडिनेटर तरीके गोविन्गुरु उनिवसेटी वती हुँ आपनो अधियापक छे अधियापक छे बहशाना खूबत जानकार छे कोम्युनिकेशन ना खूबत जानकार खूबत अधियापक छे एमनों सेशन सोमभार एटले के तारिक 15 जून 2020 एक वागया थी लईने त्रोण वागया सुधी नों सेशन चे कोम्युनिकेशन नामना विशय उपर जेमा थी पन पांच क्वेस्चन्स पूछाता होई चे आने जेनू वेटेज पन टीचिंग एप्टिटु आप सवने वी विननती चे के यूट्यूब अधवादों फेस्बूक नाम आप्याम थी आप आ सेशन नों पन एटलो जलाब लो अने अवनार तमामे तमाम सेशन्स नों लाब तमे लोकों लो बद्दा चे एवी अमारी एवो अमारो एक आत्मी भाव चे अने वी आप सवन एक विननती चे कि अमारा प्रायास ने जो बधारे ने फोर्स तोज मण चे जरे तमे मैं समगर गुजरात मा आ वस्तूनों प्रचार ने प्रसार करो तो तमारा सरकेल मा पन जे नेट स्लेट इच्चुक विद्यार थी हो चे एमना सुधी अमारो जे आ प्रायतन चे ए प्र करी शक्ये थोड़ा को मोडिफिकेशन्स इंप्रूमेंट्स करी शक्ये एला आप सवने विननती चे के यूट्यूब अने फेस्बुक ना माध्यम थी जरुरी न थी के लायू तम्हें जूड़ा हो लायू ना जूड़ाया होए तो आ सेशन पती गया पछी तम्हेंने मैक् अने फेट तमारा एक पूर्तों मर्यादित नारे अपने हम्बेशा बहुजन हिताये बहुजन सुखाई नी भावना साथे जीविये चे अने टला माटेज भारतिये संस्कृती सर्वोत्तम छे सोनी साई खुब सरस्तना वादकरी बहुजन हिताये बहुजन सुखाई अहाँ प्रहतना पन गुविनकुरी अनियोसिटी अमरी नवी छे चार वरस्ती कारे रच्छे पन हमने अमने टीमने अवा नवा प्रवावबू करवानू अने ना ध्वरा विद्ध्यादी ना हितो पने विद अधिया विद्धा वीडियो यूट्यूब उपर पन अपने अवेलेबल छे इन बाकी ना समय मा पने जोई सक्किये जे ने में मदे रिक्वाल करी सक्किये जे विजाने पने आपने जान करी आपी सक्किये जे के संतमा सारा पुरुषार टी सारी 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 मैंत्वी पुच्वरो करती तरफ विद्ध्याद यो आगर वदे आपो दाना पूरुषारथी आत्मा ने ल maturity अस्तुझभाली गुजराथ के देन वने मातरम आप करिए जो जी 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 हो शुट ज्या जी जोन प्रनाम झाल झाल